हाँ बच्चों कैसे हो? तो आज दंगल नंबर फाइव है ना, थर्टी अप्रैल, I hope अच्छा हुआ होगा, है ना। फिर भी कोई डाउट है तो हम लोग वन बाय वन एक एक क्वेश्चन जो है उसको डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। आओ शुरू करते हैं। तो आ, सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो ट्वेल्थ वाले चैप्टर में, chapter number eight human health and disease में ड्रग से रिलेटेड है। इसमें पूछा कि कौन सी ऐसी ड्रग है, नहीं है जिसकी प्रॉपर्टी हेलुसिनोजेनिक हो, है ना। तो the following drugs have hallucinogenic property except, ऐसी ड्रग देखनी है जिसकी प्रॉपर्टी हेलुसिनोजेनिक न हो, है ना। तो L S D lysergic acid di diethyl amide है ना, एल एस डी, इसकी प्रॉपर्टी है, धतूरे की भी है, हसीस की भी है, है ना। धतूरा और हसीस और एल एस डी ये तीनों ही हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टी वाले हैं, लेकिन यहाँ पे एम्फेटामाइन जो है वो एक स्टिमुलेंट है ना, इसलिए इसको हम लोग इस कैटेगरी में नहीं लेंगे, है ना। तो आंसर हो जाएगा थर्ड। फिर क्वेश्चन नंबर टू देखें, डेयरी फार्म मैनेजमेंट जो है उसके ऑब्जेक्टिव जो है उनके रेस्पेक्ट में यहाँ पे अपने को क्वेश्चन पूछा है कि तीन ऑब्जेक्टिव है और एक ऑब्जेक्टिव नहीं है ना। तो जो नहीं है उसी को अपने को देखना है। तो डेयरी फार्म मैनेजमेंट में मिल्क जो क्वालिटी है उसको इम्प्रूव किया जाता है, सही है। और सिलेक्शन ऑफ गुड ब्रीड, ऐसी अच्छी ब्रीड का सिलेक्शन जिसमें यील्ड पोटेंशियल ज़्यादा हो उसको, ये भी डेयरी फार्म मैनेजमेंट से रिलेटेड है। और फिर selection of breed which are vulnerable to disease, नहीं वुलनरेबल की जगह आएगा रेजिस्टेंट, है ना, रेजिस्टेंस पावर होनी चाहिए डिजीज के लिए, वो ज़्यादा रोगों के लिए सुग्राही नहीं होनी चाहिए ना, ऐसे में तो डिजीज जल्दी होगी, तो ये एक फेवरेबल फीचर नहीं है। बाकी फोर्थ देखें कि अच्छी क्वालिटी और क्वांटिटी जो है फोडर की उसको मेंटेन किया जाए चारे का जो उनको फीडिंग दी जाती है, तो ये भी रिलेटेड है। तो फर्स्ट सेकंड एंड फोर्थ तो रिलेटेड है, लेकिन थर्ड रिलेटेड नहीं है। जोना पेलुसिडा किसके थ्रू डिजोल्व होती है? तो आप लोग जानते हैं कि एग मेम्ब्रेन और उसके बाहर की तरफ जेड पी है, जोना पेलुसिडा, ये जेड पी जोना पेलुसिडा, और उसके बाहर की तरफ जो है वो कोरोना रेडिएटा है, कोरोना रेडिएटा। तो आ, पूछा कि जेड पी जो है वो किसके थ्रू डिजोल्व होती है, तो आप लोग देखें कि जो स्पर्म है उसके एक्रोसोम जो है उसके अंदर काफी सारे हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है ना, तो इनमें जो स्पर्म लाइसिन है इसके अंदर क्या है, स्पर्म लाइसिन, स्पर्म लाइसिन, और इसमें दो कैटेगरी, एक तो हाइलुरोनिडेज और एक हो जाएगा एक्रोसिन, एक्रोसिन। तो हाइलुरोनिडेज जो है वो तो कोरोना रेडिएटा के बीच के अंदर जो हाइलुरोनिक एसिड है उसको डिसॉल्व करेगा हाइलुरोनिडेज, इससे पाथवे बनेगा और उसी से होता हुआ स्पर्म जब जेडपी के पास आएगा तो जोना पेलुसिडा को डिसॉल्व करने के लिए, उसके लाइसिस के लिए यहाँ पे जो वर्क करेगा वो कौन होगा, एक्रोसिन, समझे। तो आंसर अपना कौन सा, एक्रोसिन। बाकी देखना कि हाइलुरोनिडेज जो है उसी का अदर नेम क्या है, corona penetrating enzyme. Fertilin, fertilin, fertilizin वो सब अलग है, वो हार्मोन की कैटेगरी है। तो थर्ड आंसर अपना यहाँ हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर देखें, which of the following statement is not true for cancer cell in relation to mutation, है ना। uh, जो कैंसर सेल है तो अपन अगर कैंसर सेल और एक है नॉर्मल सेल, नॉर्मल सेल, तो एक जीन है या मैं कहूँ एक एंजाइम है जिसका नाम है टीलोमेरेज, टीलोमेरेज, और एक है टीलोमेरेज इनहिबिटर, टीलोमेरेज इनहिबिटर। तो कैंसर सेल जो है उसमें टीलोमेरेज जो है एंजाइम वो एक्टिव है, और टीलोमेरेज एंजाइम एक्टिव क्यों है, क्योंकि उसके अंदर टीलोमेरेज इनहिबिटर जो है वो क्या है, इनएक्टिव। तो टीलोमरेज इनहिबिटर को बनाने वाला जीन ही म्यूटेट हो जाता है, जिससे टीलोमरेज इनहिबिटर इनहिबिट हो जाता है। ऐसे में टीलोमरेज एक्टिव हो जाता है और नॉर्मल सेल किसमें बदल जाती है, कैंसर सेल में। लेकिन नॉर्मल सेल एक रेगुलेटेड फैशन में क्यों डिवीजन करती है, क्योंकि नॉर्मल सेल में टीलोमरेज जो है वो क्या है, इनएक्टिव, और नॉर्मल सेल में टीलोमरेज इनएक्टिव है क्योंकि उसमें टीलोमरेज इनहिबिटर जो है वो क्या है, एक्टिव है। ठीक है, तो ये आपको दो बातें याद रखनी है। बाकी टीलोमरेज क्या है, टीलोमरेज एक ऐसा एंजाइम है जो सेल डिवीजन के बाद, हर सेल डिवीजन के बाद जब टीलोमरेज छोटा हो जाता है, क्योंकि आ, हर सेल डिवीजन के बाद में आ, जब during cell division DNA replicate होने के लिए बाहर आता है तो एक्सोन्यूक्लियस, सेलुलर एक्सोन्यूक्लियस एंड से डीएनए को कट कर देते हैं। ऐसे में हर बार डिवीजन के बाद क्रोमोसोम की लेंथ कम हो जाती है, लेकिन जब 45 से 50 टाइम सेल डिवाइड हो जाती है तो काफ़ी क्रोमोसोम के एंड से लॉस हो जाता है, इसीलिए फिर सेल सर्वाइव नहीं करती है क्योंकि यूजफुल जीन का लॉस हो जाता है। लेकिन कैंसर सेल जो है उसमें एक्टिव टेलोमरेज की वजह से टेलोमियर रिपेयर हो जाता है और इसीलिए वो इमोर्टल हो जाती है, मरती नहीं है ना। तो Which of the following statement is not true for cancer cell in relation to mutation, है ना, not true पूछ रहा है कि ऐसा कथन जो कैंसर कोशिकाओं में उत्परिवर्तन के संबंध में सत्य नहीं है। तो पहला है कि mutation in proto oncogene accelerate the cell cycle, बिल्कुल सही है। Proto oncogene are essential for normal cell division, that product of proto oncogene are essential for cell division. लेकिन प्रोटो ऑन्कोजीन जो हैं, जो नॉर्मल सेलुलर जीन हैं, अगर इनके अंदर डोमिनेंट म्यूटेशन हो जाए, डोमिनेंट म्यूटेशन, तो डोमिनेंट म्यूटेशन होते ही ये एक्टिव हो जाएंगे और किसमें बदल जाएंगे, ऑन्कोजीन। अब जरूरत से ज्यादा ऑन्कोजीन वर्क करेगा और इससे सेल डिवीजन प्रमोट होगा, समझ रहे हो। तो ये तो सही है कि mutation in protooncogene accelerate the cell cycle, proto oncogene में उत्परिवर्तन से कोशिका चक्र प्रेरित होता है। और ये किस टाइप का म्यूटेशन है, ये है डोमिनेंट म्यूटेशन, समझे। तो इस क्या मतलब है कि इस डोमिनेंट म्यूटेशन से इसमें गेन ऑफ फंक्शन होगा, तो ये तो सही बात है। सेकंड देखें कि म्यूटेशन डेस्ट्रॉय टेलोमरेज इनहिबिटर या इनहिबिटर, इनहिबिशन है ना, बिल्कुल सही है कि म्यूटेशन की वजह से टेलोमरेज इनहिबिटर जो है वो नॉन फंक्शनल हो जाएगा और ऐसे में टेलोमरेज एक्टिव हो जाएगा, ये भी सही है, ये भी सही है। थर्ड देखें म्यूटेशन इनएक्टिवेट सेल कंट्रोल, ये भी सही है कि म्यूटेशन की वजह से जो सेल कंट्रोल है वो इनएक्टिव हो जाएगा। और अगर सेल कंट्रोल की बात करें सेल साइकिल लेवल पे, तो सेल साइकिल अगर आ, सही तरीके से ऑपरेट नहीं होगा तो अनकंट्रोल्ड वे में सेल डिवाइड होगी। और चौथा देखें कि mutation inhibit production of telomerase, नहीं, म्यूटेशन जो हो रहा है उसकी वजह से तो टेलोमरेज प्रोडक्शन बढ़ रहा है, तो ये तो उल्टा दे दिया ना, तो यही यहाँ पे ऑड वन हो गया, मतलब रॉन्ग हो गया। ओके, इवोल्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन है और ये नॉर्मल नेचुरल सिलेक्शन से पहले का कर्व है जिसमें मीन करेक्टर वैल्यू है और ये पेरिफेरल करेक्टर वैल्यू है। और कई जनरेशन तक A B and C type का जब सिलेक्शन होता है तो उसमें क्या बदलाव आते हैं, तो ए टाइप का सिलेक्शन कौन सा है, स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन, जिसमें कर्व की पीक की हाइट बढ़ रही है और डायमीटर जो है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। इंटरमीडिएट ज़्यादा फेवर हो रहे हैं, जैसे आ, मैं कहूँ कि इंटरमीडिएट हाइट वाले ज़्यादा आ रहे हैं, शॉर्ट और टोल कम हो रहे हैं, या फिर न्यू बॉर्न बेबी वाला ले ले कि चार से लेके, या मैं कहूँ कि ओवरवेट बच्चे भी कम सर्वाइव करते हैं, अंडरवेट बच्चे भी कम सर्वाइव करते हैं, लेकिन जो तीन से चार केजी के बीच में न्यू बॉर्न बेबी होते हैं उनका सर्वाइवलशिप ज़्यादा होता है। तो ये तो जाएगा स्टेबलाइजिंग, स्टेबलाइजिंग।
बी जो है उसमें कर्व किसी एक डायरेक्शन में शिफ्ट हो रहा है, यानी कोई एक पेरिफेरल करेक्टर जो है वो सेलेक्ट हो रहा है, और ये जो डायरेक्शनल, अ, अपना सिलेक्शन है उससे रिलेटेड है, जैसे industrial melanism, drug antibiotic resistance, herbicide pesticide resistance है ना, वो सब डायरेक्शनल में आ गए। और फिर ये देखना डिसरप्टिव, जिसमें दोनों पेरिफेरल करेक्टर वैल्यू सेलेक्ट हो रही है, मेन करेक्टर वैल्यू सेलेक्ट नहीं हो रही है, इसलिए कर्व डाउन जा रहा है, उसकी पीक की हाइट कम हो रही है, तो ये हो जाएगा डिसरप्टिव। तो ए स्टेबलाइजिंग, बी डायरेक्शनल और सी डिसरप्टिव, आंसर हो जाएगा सेकंड। ओके, तो इम्यून सिस्टम से रिलेटेड क्वेश्चन है, चैप्टर नंबर 8 ट्वेल्थ वाला है ना, बात करते हैं, आप देखो। Which of the following, uh, cell can not specifically, can, can non specifically kill virus infected cell and some tumor cells of the body by creating perforin lined pores in the plasma membrane of target cell. Immune system की एक ऐसी सेल है जो नॉन स्पेसिफिक है, जिसके साइटोप्लाज्म में कुछ ऐसे वेसिकल्स हैं जिसमें परफोरिन से हैं और ग्रेन एंजाइम है। मान लो ये परफोरिन है और ये ग्रेन एंजाइम है, समझे। तो ये जो सेल है ये है natural killer cell, natural killer cell. और ये नेचुरल किलर सेल जो है वो नॉन स्पेसिफिक लिम्फोसाइट्स है। It can kill the target cell, uh, like, uh, uh, TC cell, T cytotoxic cell, but T cytotoxic cell is a, a specific lymphocyte which can also act against cancer cell as well as virus infected cells, uh, as well as mismatched graft cells, है ना। Uh, लेकिन नेचुरल किलर सेल जो है वो भी उसी तरीके से एक्ट करती है जैसे टीसी सेल करती है, क्योंकि दोनों लिम्फोसाइट हैं, लेकिन ये नॉन स्पेसिफिक है। तो जो कैंसर सेल है, मान लो ये, अ, कैंसर सेल है, ट्रांसफॉर्म्ड सेल्स है ना, तो ऐसी सेल तो बॉडी के लिए डेंजरस है। या मान लो ये वायरस इन्फेक्टेड सेल है तो ये भी बॉडी के लिए डेंजरस है, क्योंकि कैंसर सेल है तो ये डिवाइड होके बॉडी में ट्यूमर कोज कर देगी, और वायरस इन्फेक्टेड सेल है तो ये काफी सारे वायरस बना के चारों तरफ स्प्रेड करेगी, तो बॉडी की अदर हेल्दी सेल इन्फेक्टेड होगी। तो दोनों ही टाइप की सेल को मारना जरूरी है, समझ रहे हो। तो परफोरिन रिलीज करके नेचुरल किलर सेल जो है इसमें पोर्स क्रिएट करती है, ओपनिंग्स क्रिएट करती है, और उन्हीं छिद्रों से, उन्हीं ओपनिंग से ग्रेन एंजाइम रिलीज जो इससे हो रहे हैं, इन्हीं ओपनिंग से ग्रेन एंजाइम अंदर जाते हैं और सीजर की तरह इस कैंसर सेल को कट कर देते हैं या वायरस सेल को कट कर देते हैं, मतलब इसके सेल ऑर्गेनेली को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, और लास्ट में इस सेल की क्या हो जाती है, डेथ, समझ रहे हो। तो ऐसा ही आंसर अपने को इसमें देखना है कि, एक ऐसी नॉन स्पेसिफिक सेल जो वायरस इन्फेक्टेड और कैंसर सेल को मारे, और कैसे मारे? परफोरिन ग्रेन एंजाइम को यूज करते हुए। तो हेल्पर टी लिम्फोसाइट ऐसा टास्क नहीं करेगी, ये तो A M I C M I को एक्टिवेट करती है। बी लिम्फोसाइट का ऐसा टास्क नहीं है, वो एक एपीसी की तरह एक्ट करके आ, बाद में एक्टिवेट होती है और प्लाज्मा सेल मेमोरी सेल बनाती है। ए एम आई का पार्ट है। किलर टी लिम्फोसाइट जो है वो टीसी सेल है, टीसी सेल ये भी इसी पैटर्न से मारती है, लेकिन ये किलर टी लिम्फोसाइट जो है वो स्पेसिफिक है, ये स्पेसिफिक लिम्फोसाइट है। और क्वेश्चन में जो पूछा गया है वो नॉन स्पेसिफिकली है, नॉन स्पेसिफिक लिम्फोसाइट की बात हो रही है। और नॉन स्पेसिफिक लिम्फोसाइट यहाँ पे कौन है? Natural killer cell, NK cell, ठीक है। आओ लैक्टेशनल एमिनोरिया, मतलब चैप्टर नंबर मतलब ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर जो फोर है रिप्रोडक्टिव हेल्थ से रिलेटेड, उसमें नेचुरल जो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है उससे रिलेटेड है कि in lactational amenorrhoea ovulation does not occur during the period of intense lactation because of, है ना। तो एक फीमेल जिसमें चाइल्ड बर्थ की प्रोसेस हो चुकी है, तो चाइल्ड बर्थ के बाद मान लो इस पॉइंट पे चाइल्ड बर्थ हुआ है, प्रेगनेंसी का एंड हुआ है, तो प्रेगनेंसी के एंड में अब उसकी जो ओवरी है उसमें कॉर्पस ल्यूटियम भी डेवलप नहीं है, और जो प्लेसेंटा है अब वो भी बाहर आ चुकी है, है ना। तो ऐसे में अगर प्लेसेंटा ओवरी दोनों ही नहीं है तो फिर इस केस में इस लैक्टेशनल एमिनोरिया वाली जो कंडीशन है जो मैक्सिमम सिक्स मंथ तक होती है ना, तो ओवरी में भी कॉर्पस ल्यूटियम नहीं है, प्लेसेंटा भी बाहर आ चुकी है, तो इस ड्यूरेशन में इस पर, इस फीमेल में प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल भी क्या है, डाउन, और एस्ट्रोजन का लेवल भी क्या है, डाउन। लेकिन इस फीमेल में एक हार्मोन है जो प्रेगनेंसी के दौरान से ही बढ़ना शुरू हो जाता है। एक नॉर्मल फीमेल के कंपैरिजन में प्रेग्नेंट फीमेल में पीआरएल ज़्यादा होता है, और बर्थ के बाद भी इसका लेवल क्या है, ज़्यादा, प्रोलैक्टिन हार्मोन जो एडिनोहाइपोफाइसिस पार्स डिस्टेलिस से रिलीज होता है। <clears throat> तो प्रोलैक्टिन हार्मोन का लेवल इस फीमेल में क्या है, ज़्यादा, तो ये इस वजह से कम है, प्रोलैक्टिन ज़्यादा है। और प्रोलैक्टिन जो ज़्यादा है वो फीमेल के हाइपोथैलेमस को नेगेटिव फीडबैक देगा, और अगर नेगेटिव फीडबैक देगा तो ऐसे में किसका लेवल कम हो जाएगा, जीएनआरएच का लेवल कम हो जाएगा। और अगर जीएनआरएच गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन का लेवल कम हुआ तो ऐसे में आप लोग देखना कि जो पार्स डिस्टेलिस से रिलीज होने वाले एलएच एंड एफएसएच हैं, उनका लेवल भी क्या रहेगा, डाउन रहेगा। और अगर एल एच एफ एस एच का लेवल कम है तो उस फीमेल के जो ओवरी है वो नए फॉलिकल मैच्योर उसमें ग्रोथ नहीं हो पाएगी और फिर उस ओवरी में एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन प्रोड्यूस नहीं होगा, समझ रहे हो। तो लैक्टेशनल एमिनोरिया के केस में आप लोगों को आइडिया लग गया कि पीआरएल के लेवल के हाई होने के कारण जो फीमेल है उसके हाइपोथैलेमस को नेगेटिव फीडबैक जाता है, इससे जीएनआरएच भी कम हो जाता है और एलएच एफएसएच भी, और ऐसे में एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन इंक्रीज नहीं हो पाता है, समझे। तो चलो अब इसके अकॉर्डिंग देखते हैं कि लैक्टेशनल एमिनोरिया में ओवुलेशन भी नहीं हो रहा है, इंटेंस लैक्टेशनल पीरियड, तो ओवुलेशन क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि एफएसएच नहीं है तो फॉलिकल नहीं बनेंगे, तो फॉलिकल नहीं बनेंगे तो फिर एलएच भी नहीं है तो ओवुलेशन होने का सवाल भी नहीं है, है ना। तो हाई लेवल तो नहीं होगा, गलत हो गया। सर्ज ऑफ एस्ट्रोजन, देखो सर्ज का मतलब एस्ट्रोजन का लेवल का बढ़ना, एस्ट्रोजन तो है ही नहीं ना इस समय। स्टिमुलेशन ऑफ जीएनआरएच नहीं, स्टिमुलेशन कहाँ हो रहा है, इनहिबिशन हो रहा है। लास्ट में देखना हाई लेवल ऑफ प्रोलैक्टिन, बिल्कुल high level of prolactin hormone की वजह से नेगेटिव फीडबैक जा रहा है और इसलिए ऐसा हो रहा है, ओवुलेशन नहीं हो रहा क्योंकि एलएच नहीं है, ठीक है। आंसर हो जाएगा four. Which of the following cell has multi-lobed nucleus and granulated cytoplasm, है ना, and are phagocytic in nature. Multi-lobed nucleus है ना, तो multi-lobed nucleus तो उसमें है आपका पॉलीमॉर्फिक न्यूक्लियर सेल के अंदर कौन, न्यूट्रोफिल, और वो फैगोसाइट भी है, है ना, तो मोनोसाइट नहीं होगी, बेसोफिल भी नहीं है, एसिडोफिल भी नहीं है, तो एक ही बच गई PMNL, पॉलीमॉर्फिक न्यूक्लियर सेल, क्योंकि पॉलीमॉर्फिक न्यूक्लियर सेल में न्यूक्लियस की जो मॉर्फोलॉजी है कुछ अलग होती है, उसमें काफ़ी सारे न्यूक्लियस के अंदर लॉब होते हैं। ये भी पी, ये भी पॉलीमॉर्फिक न्यूक्लियर सेल है, लेकिन ये तो है बाइलॉब्ड और ये जो बेसोफिल है ये ट्राइलॉब्ड, लेकिन अपने को मल्टीलोब्ड देखना है तो वो <coughs> सॉरी तो जो बची हुई पी एम एन एल है, जो मल्टीलोब्ड न्यूक्लियस वाली फैगोसाइट है, वो कौन सी हो जाएगी, न्यूट्रोफिल। इसलिए अपने को आंसर फर्स्ट लगाना है। Okay, the function of copper ion in copper releasing IUD. तो कॉपर रिलीजिंग आईयूडी में जो कॉपर आयन रिलीज होते हैं वो स्पर्म की मोटिलिटी और उसकी फर्टिलाइजेशन की कैपेसिटी को डिक्रीज कर देते हैं, समझ रहे हो। गैमेटोजेनेसिस पे ऐसा कोई इफेक्ट नहीं है, है ना। इम्प्लांटेशन के कंपैरिजन में ये ज़्यादा मोर अप्रोप्रिएट है, मतलब इसके कंपैरिजन में ये ज़्यादा सही है। ओवुलेशन को ये टारगेट नहीं करता क्योंकि इसके अंदर हार्मोन नहीं है, हार्मोन फ्री पिल है ये। तो आंसर हो जाएगा first. Which is not related with ringworm. Ringworm तो फंगल डिजीज है, highly infectious, Epidermophyton, Trichophyton, Microsporum इन जेनेरा से रिलेटेड हैं। इंटेंस इचिंग होती है, ड्राई लीजिस लीजन के अंदर है ना, और जहाँ पे मॉइस्चर ज़्यादा होता है, टेम्परेचर ज़्यादा होता है, वहाँ पे इसकी ग्रोथ होती है, और इन्फेक्टेड आर्टिकल्स को टच करने से ये डिजीज़ होती है ना। तो अपने को इससे रिलेटेड जो नहीं है वो देखना है। ट्राइकोफाइटोन है, एपिडर्मोफाइटोन भी है, माइक्रोस्पोरम भी है। एस्केरियासिस तो राउंड वॉर्म एस्केरिस से होने वाला डिजीज है ना, तो वो इससे रिलेटेड नहीं है। ओके, कुछ करेक्टरिस्टिक्स दिए हैं लैम्प्री के रेस्पेक्ट में जो उससे रिलेटेड हैं, है ना। चलो देखते हैं। तो लैम्प्री एक वर्टिब्रेट्स है और ऐसी वर्टिब्रेट्स है जो साइक्लोस्टोमेट क्लास की है, डिवीजन अग्नेथा में, जिसमें जॉलेस वर्टिब्रेट्स है, प्रिमिटिव वर्टिब्रेट्स भी कह सकते हैं। इनमें कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन होता है, सक्टोरियल माउथ होता है, यूनिसेक्सुअल होती है रिप्रोडक्शन के लिए ओशियन से मेल फीमेल दोनों जो है एडल्ट स्टेज में रिवर में जाते हैं, वहाँ पर मैटिंग होती है, एग रिलीज किए जाते हैं, फिर पेरेंट्स की डेथ हो जाती है, लार्वा मोल्टिंग के बाद में यंग स्टेज में वापस उसी पाथ को फॉलो करके ओशियन में आ जाता है ना। तो सक्टोरियल माउथ रिलेटेड है, स्केल्स अब्सेंट होते हैं, सिक्स से fifteen pair of gill slits present होती है, और vertebral column and cranium are bony, bony नहीं है, कार्टिलेजिनस है ना, तो ये वाला रॉन्ग हो गया। तो अपने को अप्लीकेबल जो देखना है वो है A and C, A and C, second answer हो जाएगा। Oxygen is delivered throughout the body of insect. Insect in insect compared to circulatory system, respiratory system is more developed, uh, like is tracheal system है ना। ट्रैकियल सिस्टम जो है वो uh, उसमें स्पेरेकल्स होते हैं, जो थोरेसिस जो पार्ट है उसमें लेटरली पेयर्ड फॉर्म में होते हैं, टेन पेयर स्पेरेकल्स होते हैं, और वही अंदर ट्रैकिया ट्रैकियोल्स के थ्रू बॉडी के जो टिश्यू उनसे डायरेक्टली कनेक्टेड होते हैं। तो उन्हीं से डायरेक्टली uh, उस कंडक्टिंग पाथ से डायरेक्टली जो एयर है उसके थ्रू ऑक्सीजन सेल्स को मिल जाती है। तो वो ट्रैकियल ट्यूब्स जो है वो आंसर हो जाएगा। ब्लड से नहीं, ब्लड का कोई रोल नहीं है, सर्कुलेटरी फ्लूइड तो उसी का पार्ट हो गया, बॉडी सरफेस से भी नहीं है, तो आंसर हो जाएगा first. Which amongst the following are exclusively marine? Exclusively marine है, ठीक है। रेडियली सिमेट्रिकल है, इसका मतलब अपने को इनवर्टिब्रेट्स में ही रहना है। और डिप्लोब्लास्टिक भी है, इसका मतलब इनवर्टिब्रेट्स में स्टार्टिंग में है। मेराइन है, रेडियल भी है, तो पोरीफेरा को तो नहीं लेना है, एसिमेट्रिकल है। फिर सिलेंट्रेट में मेराइन रेडियल हो सकता है और diploblastic with tissue level of organisation है ना, तो सिलेंट्रेट भी हो सकता है और टिनोफोर भी हो सकता है, तो ऐसा देखना है। स्पॉन्जिला नहीं, एसिमेट्रिकल है। साइकोन भी स्पॉन्ज है, एसिमेट्रिकल है। एस्केरिस तो ट्रिप्लोब्लास्टिक है ना, स्यूडोसिलोमेट, तो इसको तो नहीं लेना अपने को। और ये प्लूरोब्रेंकिया, ये आंसर हो जाएगा टीनोफोर है जिसपे ये एप्लीकेबल है।
The main function of simple cuboidal epithelium, simple cuboidal epithelium secretion absorption से रिलेटेड है, है ना। तो डिफ्यूजन तो के लिए तो सिंपल स्क्वेमस होता है, ओनली एब्जॉर्प्शन नहीं, ओनली सिक्रेशन नहीं, एब्जॉर्प्शन भी हो जाएगा और सिक्रेशन भी हो जाएगा। Number of abdominal segment in male and female cockroach, अगर सेगमेंट की बात करें इन अडल्ट और इन लार्वा, है ना, तो जैसे हेड है, थोरेक्स है और एब्डोमेन है, तो सेगमेंट ऑफ इन अडल्ट अगर देखें उसके हेड में तो एक सेगमेंट है, थोरेक्स में तीन है, एब्डोमेन में दस है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। लार्वा की बात करें तो उसमें हेड में सिक्स सेगमेंट है जो फ्यूज होके एक हो जाता है, और थोरेक्स में तीन है और एब्डोमेन में ग्यारह होते हैं लार्वा में, लेकिन एडल्ट में फिर वो दस हो जाते हैं। तो number of abdominal segment in male and female cockroach is equal ten ten, second answer हो जाएगा। The tissue that forms supportive structure in ear pinna is also, ear pinna के अंदर जो टिश्यू कार्टिलेज है, येलो फाइब्रस कार्टिलेज है ना, इलास्टिक कार्टिलेज, तो इंटरवर्टिब्रल डिस्क तो व्हाइट फाइब्रस कार्टिलेज है, इसको नहीं लेना अपने को। टिप ऑफ नोज जो है वहां पे येलो फाइब्रस कार्टिलेज है, ये ठीक है। एक्सटर्नल ऑडिटरी मिएटस भी चलो ठीक है, तो बोथ टू एंड थ्री जो आंसर हो जाएगा। Find the incorrect combination of neuron, its location and number of axon and dendrite. चलो ठीक है, तो यूनिपोलर न्यूरॉन की अगर बात करें तो ये वर्टिब्रेट्स में एम्ब्रियोनिक स्टेज में होते हैं और यूनिपोलर न्यूरॉन में एक एक्सोन होता है, डेंड्राइट एब्सेंट होता है। बाइपोलर में की बात करें तो रेटिनो के अंदर है और एक एक्सोन एक डेंड्राइट है। तो यूनिपोलर बाइपोलर में कॉमन क्या हो गया, सेल बॉडी और एक्सोन, और कॉमन क्या नहीं है, डेंड्राइट, है ना। फिर मल्टीपोलर की अगर बात करें तो मल्टीपोलर न्यूरॉन जो है वो सेरेब्रल कॉर्टेक्स में 99% के आसपास। क्वेश्चन नंबर 17 देखें, इसमें अपने को इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है कॉम्बिनेशन के साथ वो देखना है। इसमें न्यूरॉन, उसके लोकेशन, नंबर ऑफ एक्सॉन की बात की गई है डेंड्राइट के साथ। तो यूनिपोलर न्यूरॉन जो है वो एम्ब्रियोनिक स्टेज में होते हैं और उसमें एक एक्सोन होता है जिसके अंदर डेंड्राइट एब्सेंट होता है। बाइपोलर न्यूरॉन की बात करें तो जो आई के रेटिना में है और बाइपोलर न्यूरॉन में एक एक्सोन और एक डेंड्राइट प्रेजेंट होता है। तो यूनिपोलर बाइपोलर में कॉमन क्या है, सोमा कॉमन है सेल बॉडी, और एक्सोन भी कॉमन है लेकिन डेंड्राइट कॉमन नहीं है। मल्टीपोलर की बात करें जो सेरेब्रल कॉर्टेक्स में है, सही बात है, लेकिन इसके अंदर एक्सोन की बात करें तो एक्सोन तो सिंगल है और डेंड्राइट जो है वो मेनी है, काफी सारे हैं, तो ये गलत हो गया थर्ड वाला। बाकी ए पोलर इनवर्टिब्रेट्स में वो भी लोअर इनवर्टिब्रेट्स लाइक हाइड्रा, तो इनवर्टिब्रेट्स के अंदर है जिसमें एक्सोन और डेंड्राइट मतलब न्यूराइट्स एब्सेंट होते हैं ना, तो आंसर हो जाएगा कौन सा, third.
ओके, यहाँ पे एक न्यूरॉन का डायग्राम दिया है, इसे रिलेटेड चेक करते हैं क्या पूछ रहा है कि following changes will be observed when a stimulus of threshold value is applied on site A of a excitable neuron, है ना, एक्सेप्ट, मतलब किस एक को छोड़ के सब हो रहे हैं ना। तो जब इस जगह पे एक थ्रेशोल्ड लेवल का स्टिमुलस दिया जाता है तो उससे से पहले रेस्टिंग पोटेंशियल होता है, और थ्रेशोल्ड स्टिमुलस जब दिया जाता है जिससे माइनस टेन कम होता है तो उस समय फ्यू सोडियम चैनल जो है वो ओपन होते हैं, कुछ सोडियम चैनल ओपन होते हैं, और few sodium channel voltage gated जब ओपन होते हैं तो Na plus का इन्फ्लक्स होता है। तो देखें इन्फ्लक्स ऑफ सोडियम सही बात है, efflux of K plus through leak channel, leak channel हमेशा ओपन रहते हैं, चाहे पोलराइज, डीपोलराइज, रिपोलराइज, हाइपरपोलराइज, कैसी भी स्टेट हो, लीक चैनल सोडियम के भी हैं और पोटेशियम के भी हैं, ये हमेशा ओपन रहते हैं। इसका मतलब है कैसी भी स्टेट हो पैसिवली Na plus का इन्फ्लक्स होगा और K plus का इफ्लक्स होगा, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। लेकिन थ्रेशोल्ड स्टिमुलस जो दिया जा रहा है उस दौरान सोडियम पोटेशियम पंप की स्पीड इंक्रीज नहीं होगी, बल्कि वो इनएक्टिवेट हो जाएगा, समझ रहे हो। बाकी पोलरिटी रिवर्स होगी अंदर, जैसे आप लोग देखो कि माइनस सेवेंटी से माइनस सिक्सटी ये थ्रेशोल्ड है, यानी नेगेटिव चार्ज कम हो रहा है, तो पोलरिटी बदलेगी और फिर जीरो और फिर वो प्लस की तरफ चला जाएगा। और जैसे ही ये माइनस सिक्सटी आएगा तो माइनस सिक्सटी आते ही तो सारे वोल्टेज गेटेड सोडियम चैनल जो ओपन हो जाएंगे और ऐसे में डीपोलराइजेशन जो वो स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें जो इनकरेक्ट है वो हो जाएगा थर्ड। वेस्टिबुलर अपरेटस में क्या है ये कह रहा है, तो आप लोग देखें जो इंटरनल ईयर है इसको कॉकले लेबिरिंथ बोलते हैं, और ये इंटरनल ईयर जो लेबिरिंथ है वो बोनी भी है जिसके अंदर मेम्ब्रेनस भी है, है ना, प्रोटेक्शन के लिए बोनी पाया जाता है। तो ये देखें कि ये तीनों तो हैं सेमी सर्कुलर कैनाल, और ये जो है वो है ओटोलिथ ऑर्गन, है ना, और इस ओटोलिथ ऑर्गन में ऊपर तो है यूट्रिकुलस और नीचे है सैक्यूल। और सेमी सर्कुलर कैनाल और ओटोलिथ ऑर्गन मिलके जो बना रहे हैं वो क्या बना रहे हैं, वेस्टिबुलर अपरेटस, वेस्टिबुलर अपरेटस। और इस तरफ जो है ये कॉक्लिया वाला पार्ट हो गया, कॉक्लिया, ये कॉक्लिया वाला हो गया। तो ये तो हो गया वेस्टिबुलर अपरेटस, जिसमें अपर तो है सेमी सर्कुलर कैनाल और लोअर है ओटोलिथ ऑर्गन, और ये डाउन जो वो है कॉक्लिया, ये बैलेंस के लिए और ये हियरिंग के लिए, सुनने के लिए ना। तो सेमी सर्कुलर कैनाल में तीन क्रिस्टा एम्पुलरिस हैं जो डायनेमिक बैलेंस वाले हैं, और ओटोलिथ ऑर्गन यूट्रस, यूट्रिकुलस और सैक्यूल जिसमें आते हैं, आ, इसके अंदर एक मैक्यूली इसमें और एक मैक्यूली जो है एक मैक्यूली यहाँ और एक मैक्यूली यहाँ प्रेजेंट होती है, जो स्टेटिक बैलेंस के लिए है, समझ रहे हो। तो यहाँ पे वेस्टिबुलर अपरेटस के रेस्पेक्ट में पूछा तो एक तो जाएगा सेमी सर्कुलर कैनाल, कोक्लिया नहीं है, auto semi circular canal and otolith organ, ये अपना आंसर हो जाएगा। ओटोलिथ ऑर्गन में ओटोलिथ मेम्ब्रेन होती है तो ये तो अधूरा हो गया, और मिडल ईयर इसके अंदर नहीं आएगा और कोक्लिया भी नहीं आएगा, तो आंसर हो जाएगा second. Ileocaecal valve present between, आप लोग जानते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन का जो लास्ट पार्ट है इलियम और लार्ज इंटेस्टाइन का जो फर्स्ट पार्ट है सिकम, उसके बीच में है ना। तो इसोफेगस गलत हो गया, स्टमक गलत हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन एंड कोलोन गलत हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन एंड सिकम ये सही है। स्मॉल इंटेस्टाइन में भी कौन सा, इलियम। करेक्ट ऑप्शन अपने को इसमें देखना है। ओके, फिनाइल कीटोन यूरिया जो है ये एक ए एल आर है, ऑटोसोम लिंक्ड रिसेसिव डिजीज है, है ना, ये ए एल आर है। तो अगर कोई ए एल आर है, ऑटोसोम लिंक्ड रिसेसिव डिजीज है, तो ये डिजीज क्यों हुई? Due to absence of dominant gene and due to presence of recessive gene. और जैसे मायोटोनिक डिस्ट्रोफी ऑटोसोमल डोमिनेंट है तो वो क्यों हुई? Due to presence of dominant gene and absence of recessive gene. लेकिन ये तो ए एल आर है, ऑटोसोमल लिंक्ड रिसेसिव है, तो ये क्यों हुई? इन एब्सेंस ऑफ ऑटोसोमल, यहाँ रिसेसिव की जगह क्या आता? डोमिनेंट जीन, है ना, तो ये तो गलत हो गया। <clears throat> थैलेसीमिया, थैलेसीमिया भी ए एल आर है, it is due to absence of dominant gene and presence of recessive gene, है ना, तो ऑटोसोमल डोमिनेंट के कारण ये रॉन्ग हो गया। फिर haemophilia, haemophilia is also recessive but allosomal, X linked recessive, है ना, तो in presence of X linked recessive, dominant की जगह क्या था? रिसेसिव। बाद में सिकल सेल एनीमिया, तो ये भी एक ए एल आर है, autosome linked recessive, dominant gene की एब्सेंस में है और रिसेसिव है, और इसके अंदर जो हीमोग्लोबिन है उसकी क्वालिटी अफेक्टेड होती है, ये क्वालिटेटिव मेंडेलियन डिसऑर्डर है, ठीक है, ये करेक्ट यहाँ पे मैच हो रहा है। ओके, अ, ये जो क्वेश्चन है वो इलेवेंथ वाले पोर्शन में चैप्टर नंबर ट्वेंटी में जो मूवमेंट एंड लोकोमोशन है उसमें अ, जो अपने जॉइंट्स वगैरह उससे रिलेटेड है, तीन टाइप के जॉइंट आपको पता है, फाइब्रस जॉइंट जिसमें बिल्कुल मूवमेंट ना हो, स्लाइटली मूवेबल कार्टिलेजिनस जॉइंट जिसमें हल्का सा मूवमेंट हो सकता है, and freely movable joint synovial joint, है ना। तो नॉट करेक्ट मैच देखना है ना। तो पहला है फ्लैट स्कल बोन जिनमें फाइब्रस जॉइंट होता है, सही बात है, और इनमें बिल्कुल मूवमेंट नहीं होता, ये सही है।
एडजेसेंट वर्टिब्राई, पास पास की जो वर्टिब्राई हैं इनमें कार्टिलेजिनस जॉइंट है और लिमिटेड मूवमेंट इनके अंदर होती है, ये भी ठीक बात है। Between humerus and pelvic girdle, नहीं, ह्यूमरस तो पेक्टोरल गर्डल से है क्योंकि नीचे जो फीमर है वो पेल्विक गर्डल से होगी, तो यहाँ पे पेल्विक की जगह क्या था, पेक्टोरल, पेक्टोरल, इसलिए रॉन्ग हो गया। बाकी बॉल एंड सॉकेट तो ठीक है और कंसिडरेबल मूवमेंट भी ठीक है, सबसे ज्यादा मूवमेंट होती है, लेकिन पेल्विक की वजह से गड़बड़ हो गया। Between atlas and axis, first and second cervical vertebra ना, ये पाइवोट जॉइंट है और साइनोवियल का टाइप है, इसलिए इसके अंदर सबसे ज्यादा मूवमेंट देखी जाती है। गलत पूछा था तो आंसर हो जाएगा थर्ड। कुछ डब्ल्यूबीसी दिए हैं और उसके अंदर फैगोसाइट पूछा है ना, तो मैक्रोफेज फैगोसाइट है, न्यूट्रोफिल फैगोसाइट है, ये फैगोसाइट, ये फैगोसाइट्स नहीं है, इनकी प्राइमरी प्रॉपर्टी फैगोसाइटोसिस करना नहीं है, थोड़ा बहुत कर सकती हैं लेकिन लेकिन प्राइमरी प्रॉपर्टी अगर देखें तो ये एलर्जिक है, ये एंटीपैरासाइटिक है, कुछ एलर्जी का रिस्पॉन्स भी कॉज करती है, तो आंसर हो जाएगा A and B, A and B. इसके अलावा डेंड्राइटिक सेल जो है वो भी फैगोसाइट है। हम्म इलेवेंथ वाले पोर्शन में चैप्टर नंबर जो 18 है, body fluid and circulation, blood clotting से रिलेटेड क्वेश्चन है, है ना। ओके चलो चेक करते हैं। ए बी एंड सी जो है उसको आइडेंटिफाई करना है। तो damage platelets release, damage platelet भी रिलीज करती है, टिश्यू भी करता है, तो ये तो थ्रोम्बोप्लास्टिन है, थ्रोम्बोप्लास्टिन टीपी, थ्रोम्बोप्लास्टिन इसमें भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है, ठीक है। और थ्रोम्बोप्लास्टिन जो है वो प्रोथ्रोम्बिन जो है उसको किस में चेंज करा देगा, थ्रोम्बिन, थ्रोम्बिन। और थ्रोम्बिन जो है वो फाइब्रिनोजन को किस में चेंज कर देगा, फाइब्रिन में, है। तो ए का तो हो गया थ्रोम्बोप्लास्टिन, बी का पूछा है ना तो बी हो जाएगा थ्रोम्बिन, और फिर सी पूछा है तो सी हो जाएगा फाइब्रिनोजन, आंसर हो जाएगा third. Locomotion of animal is generally not performed for, animal में जो लोकोमोशन होता है उसको जनरली वो किसके लिए परफॉर्म नहीं करते हैं, फूड की सर्च के लिए करते हैं, एनिमी की सर्च के लिए थोड़ी होता है, एनिमी से तो बचना है। हाँ, जो प्रेडेटर है शिकारी, वो शिकार की तलाश में है ना, प्रेडेटर जो है वो प्रे को फाइंड आउट करने के लिए लोकोमोशन करता है, लेकिन कोई प्रे प्रेडेटर की तलाश थोड़ी करेगा कि आजा मेरे को खा ले, तो ये वाला जो है यहाँ पे रॉन्ग हो गया। बाकी सर्च ऑफ मेट रिप्रोडक्शन के लिए दूसरे पार्टनर की सर्च में लोकोमोशन होता है, और एक सुटेबल ब्रीडिंग ग्राउंड, एक अच्छी जगह जहाँ पे प्रजनन हो सके, रिप्रोडक्शन हो सके, बच्चों को जहाँ पे मेंटेन किया जा सके, उस ग्राउंड की सर्च के लिए लोकोमोशन हो सकता है ना, तो ये तो पॉसिबल है, लेकिन सेकंड पॉसिबल नहीं है।
Select the movement which is generally not performed by human body cell. Human body cell की बात करें तो अमीबॉइड मूवमेंट डब्ल्यूबीसी करती है, स्यूडोपोड से साइटोप्लाज्मिक हल्का सा स्ट्रीमिंग होती है, सिलियरी मूवमेंट भी होती है, मस्कुलर मूवमेंट भी होती है। लेकिन ह्यूमन मेल में जो स्पर्मेटोजोआ है स्पर्म, उसमें फ्लैजिलर मूवमेंट होती है, लेकिन वो ओनली मेल में होता है, फीमेल में नहीं होता ना। तो इसमें नोट पूछा है, तो इसका मतलब है अमीबॉइड मूवमेंट तो होगा, सीलियरी मूवमेंट भी कुछ एपिथेलियम करेंगी, जैसे brain ependymal epithelium, fallopian tube, कुछ सिंपल कॉलमनर सीलिएटेड एपिथेलियम, अपनी रेस्पिरेटरी ट्रैक वहाँ पे भी है, तो ये भी ठीक है। मस्कुलर मूवमेंट भी है, लेकिन flagellar movement by some epithelial cell नहीं है। यहाँ पे स्पर्मेटोजोआ होता तब तो ठीक हो जाता, तो ये वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पे रॉन्ग हो गया। ओके, हार्मोन से रिलेटेड है इलेवेंथ का 22 नंबर चैप्टर कि some non nutrient chemical which are secreted in blood as the intercellular messenger, okay, and produce in a trace amount is called a simple सा है। और ये किसकी बात हो रही है? हार्मोन की। जो ऑर्गेनाइज ग्लैंड से रिलीज जो केमिकल हो रहा है वो, और नॉन ऑर्गेनाइज ग्लैंड सबसे रिलेटेड जो केमिकल है उनको इस नई डेफिनेशन ने कवर किया है, एनसीईआरटी में दिया है ना। Which of the following hormone is not synthesized in the cell of pituitary gland? Okay, prolactin pars distalis करती है, सोमेटोट्रॉफिक हार्मोन पार्स डिस्टेलिस डिस्टेलिस की सेल करती है, vasopressin and oxytocin are synthesized in hypothalamus and released by pars nervosa ना। तो that's two hormone are not related with the site of secretion of pituitary gland है ना। But MSH is a part, is a secretory chemical of pars distalis है ना। तो prolactin, somatotrophic hormone and MSH ये तीनों ही uh, जो है वो पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलेटेड है, लेकिन ये हाइपोथैलेमस से रिलेटेड है, इसलिए आंसर थर्ड हो जाएगा। Secretion of hormone of adenohypophysis is regulated by, तो अगर एडेनोहाइपोफाइसिस के हार्मोन की बात करें तो आप लोग देखें कि पिट्यूटरी ग्लैंड को हाइपोफाइसिस बोलते हैं, इसमें 75% जो एडेनोहाइपोफाइसिस है और बाकी का न्यूरो हाइपोफाइसिस है, और ये वाला जो पार्ट है वो एक स्टॉल्क इनफंडिबुलम से कनेक्टेड है, तो यहाँ से पोर्टल सर्कुलेशन आता है और इनडायरेक्टली ये इसको कंट्रोल करता है, और इसके थ्रू यहाँ के न्यूरॉन रिलीजिंग हार्मोन भी डालते हैं और रिलीजिंग इनहिबिटरी हार्मोन भी डालते हैं, है ना। तो इसका कंट्रोल हाइपोथैलेमस के रिलीजिंग हार्मोन भी करते हैं और हाइपोथैलेमिक इनहिबिटरी हार्मोन भी करते हैं, है ना। न्यूरो हाइपोफाइसिस की तरफ नहीं, ये तो डायरेक्ट कंट्रोल वाला ये है, तो इसको कंट्रोल ये दोनों करते हैं और हाइपोफाइसियल पोर्टल सिस्टम से ही हार्मोन आते हैं। जैसे आप लोग देखें कि प्रोलैक्टिन रिलीजिंग हार्मोन भी होता है और प्रोलैक्टिन रिलीजिंग इनहिबिटरी हार्मोन भी होता है, ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन भी होता है and growth hormone releasing inhibitory hormone भी होता है, और वो दोनों ऊपर से ही आते हैं जो एडेनो हाइपोफाइसिस को कंट्रोल करके बाद में उन हार्मोन को कंट्रोल करते हैं। तो रेगुलेटेड बाई तो आंसर हो जाएगा अपना कौन सा, 4। Okay, test tube baby programme है जिसमें कौन सा इंक्लूड नहीं है। तो टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम की बात करें तो उसमें इन विट्रो फर्टिलाइजेशन होता है टेस्ट ट्यूब में, और इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के बाद में अगर जाइगोट या एम्ब्रियो 8 सेल स्टेज तक ही है तब तो जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर हो जाएगा, और 8 सेल स्टेज को क्रॉस कर चुका है तब उसको बोलेंगे अपन इंट्रायूट्राइन ट्रांसफर, है ना। और इसमें आप लोग देखें कि ये भी आ गया अपना और आईयूटी भी आ गया। आईयूटी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के बाद अगर 8 सेल स्टेज को क्रॉस कर गया, कर गया तो, और ZIFT अगर 8 सेल स्टेज से पहले पहले तब ओविडक्ट में। ICSI की बात अगर करें तो इसमें भी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन होता है ना। हालांकि ये जो माइक्रोस्कोप है उसके अंडर होता है पूरी प्रोसेस, और उसमें होल्डिंग पाइपेट से एक को होल्ड किया जाता है, माइक्रो इंजेक्टिंग पाइपेट से स्पर्म को डायरेक्टली, अ, साइटोप्लाज्म में इंजेक्ट कर दिया जाता है, और फिर उसका जो आगे का डेवलपमेंट है अर्ली वो टेस्ट ट्यूब में होता है, है ना। और वो अगर अलग आगे का डेवलपमेंट है उसमें अगर वो 8 सेल स्टेज तक है तब तो फिर क्या किया जाएगा, अगर 8 सेल स्टेज तक है इसके बाद तब तो ZIFT, और इसमें भी अगर 8 सेल स्टेज को क्रॉस कर चुका है तब IUT। तो कहीं ना कहीं ये भी टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम से लेट हो गया। लेकिन गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर में तो मेल फीमेल दोनों की गैमेट को फीमेल जो है उसकी ओविडक्ट में ट्रांसफर किया जाता है, इसमें तो इन विवो फर्टिलाइजेशन होगा। So the first one is not related with test tube baby program. Okay, incorrect statement देखना है। Okay, FSH stimulate the Sertoli cell which help in spermiogenesis, बिल्कुल सही है कि जब स्पर्मेटोजेनेसिस की बात करें तो एक तो स्पर्मेटोसाइटोजेनेसिस, एक है स्पर्मियोजेनेसिस। तो स्पर्मेटोसाइटोजेनेसिस में स्पर्मेटोगोनियम स्पर्मेटिड में चेंज होता है और ये टेस्टोस्टेरोन के कंट्रोल में है। लेकिन स्पर्मेटिड जब डिफ्रेंशिएट होता है स्पर्मेटोजोआ में, स्पर्म में, तो वो सर्टोली सेल से रिलीज सर्टेन फैक्टर करते हैं और उस प्रोसेस को स्पर्मियोजेनेसिस कहते हैं। और इसके लिए सर्टोली सेल को स्टिमुलेट कौन करता है, एफएसएच, है ना। तो ये तो ठीक बात है। फिर LH trigger ovulation in ovary, ये भी सही है। LH and FSH decrease gradually during follicular phase, follicular phase तो सेकंड है और फॉलिकुलर फेज के दौरान ये डिक्रीज नहीं होते हैं, धीरे धीरे बढ़ते हैं, तो ये गलत हो गया। फिर LH trigger secretion, secretion of androgen from Leydig cell, ये भी सही है। तो गलत पूछा था, थर्ड गलत हो गया। Find the statement which is incorrect for secondary immune response compare to primary immune response. ये आप लोग देखो, अगर कंपेयर हम लोग करें कि फर्स्ट टाइम जब कोई एंटीजन बॉडी में एंट्री करता है तो ये है फर्स्ट एंटीजन एक्सपोजर, तो इसके अंदर लेग फेज होती है और कुछ डेज के बाद ब्लड में एंटीबॉडीज का लेवल बढ़ता है। तो ये है प्राइमरी इम्यून रेस्पॉन्स। और इसमें एक लेग फेज है, देखो इसके बाद एंटीबॉडी बढ़ रहे हैं और इसमें लगभग कितने दिन लग जाते हैं, 15 डेज, है ना, 10 टू 15 डेज लग जाते हैं। और इस प्राइमरी इम्यून रेस्पॉन्स में आईजीएम तो बनता है ज़्यादा और आईजीजी बनता है कम। लेकिन मान लो बाद में वही antigen, same antigen second time entry करे बॉडी में, सेकेंड टाइम एंटीजन एक्सपोजर अगर हो तो बिना लेग फेज के एक विग्रस इंटेंसिव, इंटेंसिफाइड है ना, बहुत ज्यादा सेकेंडरी इम्यून रेस्पॉन्स होगा। सेकेंडरी इम्यून रेस्पॉन्स जिसमें लेग फेज भी नहीं होती, इसमें आईजीजी मेन होता है और आईजीएम कम होता है ना। तो अपने को इनकरेक्ट देखना है सेकेंडरी के लिए। तो अब देखो IgM is formed in high high number, नहीं, सेकेंडरी इम्यून रेस्पॉन्स की अगर हम लोग बात करें तो आईजीएम जो है वो हाई नंबर में प्रोड्यूस नहीं होते हैं, वो लो नंबर में होते हैं। फिर <clears throat> it is highly intensified and IgG is formed in high number, ये सही है, इंटेंसिफाइड भी और आईजीजी ज़्यादा भी है। फिर it is also called as anamnestic response, ये भी सही है, इसको एनामनेस्टिक रेस्पॉन्स कहा गया है। It is based on the fact that we have memory of previous infection. हमारे पास जब फर्स्ट टाइम एक्सपोजर हुआ था तो यहाँ पे मेमोरी सेल बनती है, बी लिम्फोसाइट जो है वो एक्टिवेट होकर एक तो बनाती है प्लाज्मा सेल और एक बनाती है मेमोरी सेल। तो सेकंड टाइम जब एंटीजन एंट्री करेगा तो वो सीधा मेमोरी सेल के ऊपर जुड़ेगा और मेमोरी सेल खुद बाद में एक्टिवेट होकर नई प्लाज्मा सेल और एक नई मेमोरी सेल बना लेगी, है ना। तो ये भी ठीक है। तो इसमें रॉन्ग पूछा है तो फर्स्ट जो है वो रॉन्ग हो जाएगा। The factor which does not affect the rate of alveolar diffusion की अगर बात करें तो गैसों की सॉल्युबिलिटी भी अफेक्ट करती है, थिकनेस भी करती है, पार्शियल प्रेशर भी करता है, लेकिन गैसों की कोई रिएक्टिविटी का यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। All of the following component of blood are present in filtrate normally enter in nephron during ultrafiltration except, है ना, कि ब्लड प्लाज्मा या ब्लड के कौन सा कंपोनेंट फिल्ट्रेट में नहीं है ना। तो अगर देखें तो सेल्स नहीं होती हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स। इसके अलावा प्लाज्मा के जो लार्ज प्रोटीन है, एल्ब्यूमिन, ग्लोबुलिन, फाइब्रिनोजन, वो भी नहीं होते हैं। तो ग्लूकोज होता है, यूरिया होता है, एलेनिन भी होता है, लेकिन एल्ब्यूमिन जो ब्लड प्लाज्मा प्रोटीन है ये प्रेजेंट नहीं होती है।
Symptoms of disease are given below, कुछ कोई डिजीज है जिसके सिम्टम दिए हैं, इसमें डिहाइड्रेशन हो रहा है, प्यास बढ़ रही है और डायूरेसिस भी हो रहा है, मतलब यूरिन आउटपुट भी बढ़ रहा है। तो ये डिजीज जो है वो इस डिजीज के जो सिम्टम्स हैं वो किस वजह से है ना, तो हाइपोसिक्रेशन ऑफ एल्डोस्टेरोन अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ पे एल्डोस्टेरोन का कोई रोल नहीं है। अगर एल्डोस्टेरोन का अगर बात करें तो वो तो मिनरलोकॉर्टिकॉइड से रिलेटेड है, तो एल्डोस्टेरोन को यहाँ पे अपने को नहीं लेना है। हाँ, एडीएच की अगर बात करें तो आप लोग देखें कि हाइपर सिक्रेशन ऑफ एडीएच नहीं, अगर एडीएच का हाइपर सिक्रेशन होगा तो, तो यूरिन वॉल्यूम कम हो जाएगा। ये देखना हाइपोसिक्रेशन ऑफ एडीएच, अगर एडीएच का हाइपोसिक्रेशन होगा तो इससे व्यक्ति के अंदर डिहाइड्रेशन होगा, क्योंकि वाटर का रीअब्जॉर्प्शन नहीं होगा, और वाटर का रीअब्जॉर्प्शन नहीं होगा और लॉस ज़्यादा हो रहा है, डायूरेसिस ज़्यादा हो रहा है, तो वाटर का लेवल बॉडी में कम हो रहा है, इससे प्यास बढ़ेगी, समझ रहे हो। तो हाइपोसिक्रेशन वाला एडीएच का परफेक्ट हो गया, ये रॉन्ग हो गया। अगर हाइपर सिक्रेशन कर दे एल्डोस्टेरोन का तो इससे जो है डायूरेसिस नहीं होगा, ये उल्टा हो जाएगा। तो इसके लिए परफेक्ट जो है वो कौन सा हो जाएगा, फोर। अब सेक्शन बी से रिलेटेड हम लोग देखते हैं, अडेप्टिव कॉलम मैचिंग वाला है। अडेप्टिव रेडिएशन जिसके अंदर एक कॉमन एंसेस्टर से अलग अलग डायरेक्शन के अंदर अलग अलग इंडिविजुअल बनते हैं, तो ये हो गया डार्विन फिंचेज, ए का फोर, ए का फोर। कन्वर्जेंट एवोल्यूशन जिसके अंदर हम्म, ये देखो wings of butterfly and birds, different ancestor है और स्ट्रक्चर के फंक्शन सेम है ना, तो कन्वर्जेंट एवोल्यूशन का के लिए बी का थर्ड, ये बी का थर्ड। फिर डाइवर्जेंट एवोल्यूशन ये देखो तो सी का टू, सी का टू, और फिर evolution by anthropogenic action first हो जाएगा, इसमें वैरायटी ऑफ जो हर्बिसाइड एंड पेस्टिसाइड रेजिस्टेंस जो केमिकल्स हैं उनकी वजह से रेजिस्टेंस डेवलप होती है ना, तो डी का हो जाएगा फर्स्ट, तो आंसर हो जाएगा अपना वन। ओके, अच्छा क्वेश्चन है, which of the following option is incorrect with respect to female reproductive system, है ना। तो आप लोग देखें कि एक फीमेल है जिसमें ट्यूबेक्टोमी की गई है, नलिका विच्छेदन, जिसके दोनों ओविडक्ट को रिमूव कर दिया है। तो अगर उसकी दोनों ओविडक्ट को रिमूव कर दिया तो आप लोग देखें कि ओविडक्ट को हटा दिया तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, बाकी आ, उसकी पिट्यूटरी ग्लैंड, हाइपोथैलेमस, ओवरी वो तो है ही, और वो सारे मेंस्ट्रुअल साइकिल जिस ऑर्डर में होता है उस ऑर्डर में वो हार्मोन भी रिलीज होते हैं, यानी ओवेरियन साइकिल भी होगा, यूट्राइन साइकिल भी होगा, मेंस्ट्रुअल फ्लो भी होगा, लेकिन फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, प्रेगनेंसी नहीं होगी, गैमेटोजेनेसिस होगा, हार्मोन फॉर्मेशन होगा।
लेकिन प्रेगनेंसी कैरी आउट नहीं होगी, है ना। तो ट्यूबेक्टोमी में जो है ओवेरियन चेंजेज होगा, यूट्राइन चेंजेज भी होगा, मेंस्ट्रुअल साइकिल भी होगा, लेकिन फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। ये सही बात है, क्योंकि एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन की कमी से पहले तो लॉस हुआ, फिर F S H L H बढ़ा तो उससे फॉलिकुलर फेज आई, एस्ट्रोजन बना, एंडोमेट्रियल ग्रोथ हुई, उसके बाद ओवुलेशन हुआ, अंडा ओविडक्ट में आया लेकिन ओवुलेट तो हुआ ना, फर्टिलाइज नहीं हुआ, तो फिर धीरे धीरे अट्ठाईसवां दिन आते आते कॉर्पस ल्यूटियम एल्बिकेंस में चेंज, और फिर फिर वो लॉस स्टार्ट हो जाएगा एंडोमेट्रियम का, तो मेंस्ट्रुअल साइकिल तो है ही, लेकिन फर्टिलाइजेशन नहीं होता। हाइस्टेरेक्टोमी जिसके अंदर यूट्रस हटाया गया, ओके, पिट्यूटरी मास्टर ग्लैंड वाले हार्मोन रिलीज होंगे, ओवेरियन साइकिल भी होगा, लेकिन ओवरी से जो एस्ट्रोजन बनेगा वो एंडोमेट्रियल ग्रोथ नहीं करा पाएगा। क्यों? क्योंकि यूट्रस है ही नहीं, और अगर यूट्रस नहीं है तो वहां ओविडक्ट तक स्पर्म भी नहीं पहुंचेंगे, यानी फर्टिलाइजेशन भी नहीं होगा, समझ रहे हो? तो अब देखते हैं कि एक फीमेल जिसके अंदर वॉम्ब को हटाया गया है तो ओवेरियन चेंजेस तो होंगे, लेकिन यूट्राइन चेंजेस नहीं होंगे, सही बात है। मेंस्ट्रुअल साइकिल भी नहीं होगा, सही बात है, और फर्टिलाइजेशन भी नहीं होगा, ये भी सही बात है। चलो ओफोरेक्टोमी मतलब ओवरी को हटाया गया है, रिमूवल ऑफ ओवरी, और यहाँ पे देखो सिंगल ओवरी की बात हुई, एक ओवरी को हटाया गया है। इसका मतलब है कि अगर एक ओवरी को हटाया है तो दूसरा वो ओवरी तो है ही, और ये हर मंथ जो है जैसे six month left ovary ovulate करते हैं और सिक्स मंथ जो है वो राइट करते हैं, और इनमें काफ़ी सारे फॉलिकल जो हैं वो डिवीज़न के पाथवे में होते हैं, तो किसी भी मंथ रैंडमली या तो लेफ्ट या राइट जो ओवरी है उसमें तीन से चार जो फॉलिकल्स हैं वो अपना आगे का जो डिवीज़न वो स्टार्ट करते हैं, लेकिन बाद में एक ही आगे तक बढ़ पाता है बढ़ पाता है लेफ्ट या राइट में, और बाकी के जो हैं वो फॉलिकुलर एट्रेसिया से ख़त्म हो जाते हैं ना। तो इसमें चांस है क्योंकि एक ओवरी हटाया है तो दूसरा ओवरी तो है ही, और तो इसका मतलब है ओवेरियन चेंज होगा जो ओवरी प्रेजेंट है उसमें, और यूट्राइन अगर ओवेरियन चेंज होगा तो एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन बनेगा तो यूट्राइन चेंज भी होगा, लेकिन मेंस्ट्रुअल साइकिल डिले होगा। ऐसा क्यों? मेंस्ट्रुअल साइकिल होगा लेकिन डिले क्यों हो रहा है? क्योंकि किसी मंथ मान लो एक ही ओवरी है, मान लो लेफ्ट है, लेकिन लेफ्ट ओवरी में जो है चेंजेस नहीं आया, उस मंथ में राइट में आना था लेकिन राइट नहीं है, लेफ्ट में नहीं आया, फिर हो सकता है अगले मंथ में भी नहीं आया, हो सकता है फिर थर्ड मंथ में लेफ्ट ओवरी का नंबर आया उसमें चेंजेस आ जाए, तो इस चक्कर में वो डिले हो जाएगा, बाकी फर्टिलाइजेशन पॉसिबल है, समझे? चलो ऑफिरेक्टोमी जिसके अंदर दोनों ओवरी को हटाया गया है, इसका मतलब अगर दोनों ओवरी को हटा दिया तो हाइपोथैलेमिक हार्मोन है, एफ एस एच एल एच भी है, लेकिन ओवेरियन इवेंट रुक जाएंगे, इसका मतलब एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन नहीं बनेगा, इसका मतलब एंडोमेट्रियल चेंजेस नहीं होंगे, कॉपुलेशन होगा, सीमन भी रिलीज होगा, सीमन ओविडक्ट में भी आएगा, लेकिन, अ, जो ओविडक्ट है उसमें एक ही एब्सेंस है क्योंकि दोनों ओवरी हटाए हुए हैं, यानी फर्टिलाइजेशन नहीं होगा ना। तो अब देखते हैं, अ, ओवेरियन चेंजेस नहीं होंगे, ये सही बात है। अ, यूट्राइन चेंजेस, अ, भी नहीं होंगे, ये भी सही बात है, क्योंकि दोनों ओवरी को हटाया तो एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन नहीं है ना। और मेंस्ट्रुअल साइकिल बता रखा कि होगा, रैपिडली होगा, नहीं, यहाँ पे नो आता। बाकी फर्टिलाइजेशन होगा, यस दिया है, नहीं फर्टिलाइजेशन भी नहीं होगा, नो है। तो फोर्थ जो है वो रॉन्ग हो गया, और क्यों रॉन्ग हो गया आपको याद रखना है, इन लास्ट में दोनों में नो नो आएगा। तो काफी अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ ये क्वेश्चन है, काफी अच्छा क्वेश्चन है। I hope आप लोगों को, अ, जो ये मेंस्ट्रुअल साइकिल है जिसमें, अ, पूरा ऊपर से एंडोक्राइन सिस्टम, फिर ओवरी और यूट्रस, अ, से जो रिलेटेड कॉन्सेप्ट है वो कनेक्ट हुए होंगे ना। चलो आगे बात करते हैं। ग्रॉस कैलोरिफिक वैल्यू पूछिए कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट के लिए रेस्पेक्टिवली, है ना। तो ग्रॉस कैलोरिफिक वैल्यू कार्बोहाइड्रेट की तो है 4.1 किलो कैलोरी पर ग्राम, प्रोटीन की है 5.65 किलो कैलोरी पर ग्राम और फैट के लिए 9.45 किलो कैलोरी पर ग्राम, है ना। तो ये आंसर परफेक्ट हो जाएगा। और यही अगर फिजियोलॉजिकल कैलोरिफिक वैल्यू पूछे तब आंसर होगा 4, 5 एंड 9। एक पर्सन है जिसकी एब्डोमिनल मसल और इंटरकोस्टल मसल में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, ये देखो ये टाइडल वॉल्यूम है, इनहेलेशन एक्सहेलेशन, इनहेलेशन एक्सहेलेशन, तो ये तो इनहेलेशन और ये है एक्सहेलेशन। क्यों? तो एक person is contracting abdominal muscle and internal intercostal muscle additionally, इसका मतलब है फोर्सफुल एक्सहेलेशन की बात हो रही है आफ्टर ए नॉर्मल इंस्पिरेशन, कि after a normal inspiration, normal inspiration के बाद फोर्सफुली, अ, जो है एक्सहेल किया जा रहा है। तो इसका मतलब है कि इसमें टाइडल वॉल्यूम भी आ गया और इसके अंदर ई आर वी भी आ गया, है ना। तो इसके लिए चेक करते हैं फिर क्या आगे पूछ रहा है। The total volume of air he would be exhaling will be, है ना। तो नॉर्मल इनहेलेशन के बाद फोर्सफुली एक्सहेल कर रहा है, ये बात कर रहा है, तो टीवी भी आ गया और ई आर वी भी आ गया, ई आर वी टीवी। तो ई आर वी और टीवी दोनों ही क्या हैं, इसी एक्सपिरेटरी कैपेसिटी। क्यों? तो इसी के रेस्पेक्ट में ये तो फिर नहीं होगा। और T L C minus F R C, तो एफ आर सी तो आर वी और ई आर वी है, तो फिर तो आर वी भी चला गया, तो ये भी गलत हो गया। E R V plus R V नहीं, ये तो नहीं होगा।
आरवी को तो अपन हटा भी नहीं सकते ना। ये देखो vital capacity minus I R V, क्योंकि ये देखना ये है I R V और ये वीसी है, तो vital capacity minus I R V कर देंगे तो क्या बच गया अपने पास में, ईसी, ईसी, तो ये आंसर हो जाएगा 4। ओके, ट्रांसक्रिप्शन जो, uh, जो प्रोसेस है उसके रेस्पेक्ट में यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा हुआ है ना, तो identify A B C in the figure, इस फिगर में ए बी सी को अपने को फाइंड आउट करना है। तो ए तो यहाँ पे है प्रमोटर, बी जो है यहाँ पे स्ट्रक्चरल जीन, और सी जो है वो है टर्मिनेटर सीक्वेंस, जहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन टर्मिनेट हो जाएगा। ठीक है, सिंपल सा था। ओके, एक डबल स्टैंडर्ड डीएनए का मॉलिक्यूल्स है, डबल स्टैंडर्ड है 3 prime to 5 prime and 5 prime to 3 prime. इसमें दिया है कि अगर इसके अंदर 30% गुआनिन है, इसका मतलब अगर 30% गुआनिन है तो दूसरी तरफ 30% ही उसके अंदर साइटोसिन होगा, तो टोटल कितने परसेंट हो गए, 60%। तो फिर पूछा क्या है, then calculate the percentage of adenine है ना, तो 60 100 माइनस 60 40, तो 40% जो एडेनिन थाइमिन है वो बच गया, तो वो हो गए 20 20 20 थाइमिन 20 एडेनिन, आंसर हो जाएगा फर्स्ट। हम्म, यहाँ पे एक फिगर दिया है और रेप्लिकेशन से रिलेटेड, और इस फिगर में आप लोगों को देखो क्या पूछा है, what is the polarity of template strand which form leading strand. आपको पता है कि जो लीडिंग स्ट्रैंड है ये वो है जिसका कॉन्टिन्यूअस सिंथेसिस होता है, तो ये तो हो गया कौन सा लीडिंग स्ट्रैंड, लीडिंग स्ट्रैंड जिसका कॉन्टिन्यूसली सिंथेसिस हो रहा है 5 प्राइम टू 3 प्राइम डायरेक्शन में रेप्लिकेशन फोर्क की तरफ। और ये जो लीडिंग स्ट्रैंड का जो सिंथेसिस हो रहा है इसकी जो टेम्पलेट है इसकी पोलरिटी फोर्क की तरफ क्या है, 3 प्राइम टू 5 प्राइम। लेकिन इसके अपोजिट जो ये जो टेम्पलेट है 3 प्राइम टू 5 प्राइम है ना, जिसको लैगिंग स्ट्रैंड बोलते हैं, जो रेप्लिकेशन फोर्क से दूर जो है मूव कर रहा है और डिसकंटिन्यूअस सिंथेसिस हो रहा है। तो पहले इसका देख लेते हैं कि what is the polarity of template strand which form leading strand. तो इस लीडिंग स्ट्रैंड का फॉर्मेशन जो टेम्पलेट कर रही है उसकी पोलरिटी क्या है, 3 प्राइम टू 5 प्राइम। ये देखो 3 प्राइम टू 5 प्राइम, ये टेम्पलेट है किसकी, इस लीडिंग स्ट्रैंड की, जिसका कंटिन्यूअस सिंथेसिस हो रहा है रेप्लिकेशन फोर्क की डायरेक्शन में। लेकिन फिर दूसरा देखें कि mention the polarity of template strand which form Okazaki fragment. Okazaki fragment, Okazaki जो साइंटिस्ट है उसके अकॉर्डिंग दिया गया है। तो ओकाजाकी फ्रेगमेंट जिस टेम्पलेट पे बन रहे हैं अगर उसकी पोलरिटी देखें तो वो है five prime to three prime four के अकॉर्डिंग, तो वो आंसर हो जाएगा B five prime to three prime, ठीक है। Out of the following given process how many occur in nucleoplasm. एक सेल है, उसके अंदर न्यूक्लियस है, उस न्यूक्लियस के अंदर बताया कि कितनी प्रोसेस होती है, तो आप लोग जानते हैं कि उसके अंदर डीएनए का रेप्लिकेशन भी होता है, डीएनए का रेप्लिकेशन भी न्यूक्लियोप्लाज्म में हो रहा है, ट्रांसक्रिप्शन भी न्यूक्लियोप्लाज्म में ही होता है। ट्रांसक्रिप्शन के दौरान उसमें एमआरएनए बनता है और एमआरएनए बनता है तो फाइव प्राइम कैप जो है वो बनता है, उसके बाद में उसके अंदर जो है एडेनाइलेशन भी हो जाता है फाइव प्राइम कैप बनने के बाद में आ, काफ़ी सारी एट एल टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड के आसपास है ना, और फिर उसमें एक्सोन इंट्रोन एक्सोन इंट्रोन होते हैं तो स्प्लाइसिंग भी होती है, जिससे hetero H N M R N A mature R N A के अंदर चेंज होकर फिर बाहर की तरफ आता है। तो five prime capping, polyadenylation, splicing, ये सारी प्रोसेस भी उसी समय हो रही है। कहाँ पे? न्यूक्लियोप्लाज्म में। तो ट्रांसक्रिप्शन न्यूक्लियोप्लाज्म में, आरएनए स्प्लाइसिंग भी न्यूक्लियोप्लाज्म में, removal of intron and joining of exon is known as splicing, a feature of eukaryotic genome है ना, डीएनए। आरएनए कैपिंग भी न्यूक्लियोप्लाज्म में है, ट्रांसलेशन न्यूक्लियोप्लाज्म में नहीं है, ये साइटोप्लाज्म में होता है। रेप्लिकेशन भी न्यूक्लियोप्लाज्म में और आरएनए टेलिंग पॉलीएडेनाइलेशन की वो भी न्यूक्लियोप्लाज्म में। तो देखना one two three four and five, तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट। ओके, कुछ कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट दिए हैं पाइसम सेटाइवम में, है ना। आप लोग जानते हैं कि सेवन करेक्टर थे मेंडल ने जो सेलेक्ट किए थे, अपने को इसके अंदर करेक्टली मैच्ड ऑप्शन जो है वो देखना है। अच्छा वो आगे है ना, तो चलो देख लेते हैं। तो सीड शेप में डोमिनेंट तो है राउंड, तो रिसेसिव ट्रेट जो है वो क्या हो जाएगा, रिंकल्ड, रिंकल्ड, और इसका जीन क्रोमोसोम नंबर सेवन पे है। फिर flower colour white recessive trait में दिया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वॉयलेट या पर्पल, और ये फ्लावर कलर का जीन कौन से क्रोमोसोम पे, फर्स्ट पे। फिर पोड शेप फुल, तो यहाँ पे रिसेसिव हो जाएगा कॉन्स्ट्रिक्टेड, और ट्रेट चौथे पे है ही। और फिर ये एक्सियल जो करेक्टर है वो किसका, फ्लावर पोजीशन, फ्लावर पोजीशन, और एक्सियल है तो रिसेसिव क्या हो जाएगा, टर्मिनल, और फ्लावर पोजीशन का करेक्टर भी कौन से क्रोमोसोम पे है, नंबर फोर। तो फर्स्ट में तो आएगा रिंकल्ड, फर्स्ट में रिंकल्ड, सेकंड में वॉयलेट, वॉयलेट, थर्ड में एक, वन, फोर में कहाँ है फोर, हम्म, ये रहा कॉन्स्ट्रिक्टेड, फोर में कॉन्स्ट्रिक्टेड ये रहा, और फिर फाइव में फ्लावर पोजीशन, ये फ्लावर पोजीशन, और फिर सिक्स में क्या है, सिक्स में टर्मिनल और सेवन में फोर, ये देखना है टर्मिनल एंड फोर, तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट। ओके, तो इसके बाद ये बॉटनी वाले क्वेश्चन है, तो ये सब जूलॉजी क्वेश्चन हो गए। I hope आप लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर हुए होंगे, जो भी डाउट रहा है वो कंप्लीट हुआ हुआ है ना। Okay, Best ऑफ लक।
तो 45 क्वेश्चंस में अपन क्या देखेंगे, match the column first and second. Staphylococcus क्या है, है ना, एस्परजिलस नाइगर क्या है, एक तो फंगस है, ये फंगस हो गई है ना, सिट्रिक एसिड को ये प्रोड्यूस करती है, रिलेटेड विद the penicillin, है ना। तो स्टेफाइलोकोकस पर एक्चुअली जब अलेक्जेंडर फ्लेमिंग स्टडी कर रहा था, एक स्लाइड पर जो बैक्टीरिया उसने ले रखे थे वो ऐसे स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया थे। कौन से थे? स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया, है ना। तो स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया पर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग स्लाइड पर स्टडी कर रहा था। इसके बाद में स्ट्रेप्टोकोकस जो है ना, स्ट्रेप्टोकाइनेज से रिलेट कर रहा है। तो अपना P में तो B जा रहा है और Q में A जा रहा है, तो P में B ये रहा, आ, और A, Q में अपना A answer बनना है और C D इसमें बनना है, तो अपने लिए करेक्ट आंसर थर्ड बन जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, which of the following is inoculum. Inoculum जैसे आ, दूध को दही में कन्वर्ट करने के लिए एक चम्मच उसमें दही डाला जाता है, इसे इनोकुलम कहते हैं, निवेशी द्रव्य कहते हैं हिंदी में, निवेश द्रव्य, ठीक है। विदाउट बैक्टीरिया कंटेनिंग मिल्क, है ना, तो ये नहीं है। A small amount of curd added in fresh milk, ये हो सकता है। Large amount of milk containing yeast, yeast कभी नहीं होगा। Starter substance containing millions of LAB added in glucose, है ना, प्रारंभिक पदार्थ जिसमें करोड़ों की संख्या में एलएबी होते हैं जिसे ग्लूकोज में मिलाया जाता है, ये नहीं होगा। तो हमारे लिए करेक्ट आंसर मिलता है कि दही की कम मात्रा जिसे ताजे दुग्ध में मिलाया जाता है, जिससे, जिससे दही का फॉर्मेशन हो जाता है। क्लियर? तो 46 का आंसर अपना ये करेक्ट बन जाता है सेकंड, बढ़िया है, सेकंड इसका करेक्ट आंसर बनना है। नेक्स्ट चलते हैं। Utilization of SCP also reduce, SCP single cell protein का उपयोग किसे कम कर सकता है? तो याद रहे कि सीवेज वाटर में भी एससीपी स्पाइरुलिना और क्लोरेला को अपन ग्रो करा सकते हैं, मोलेसेस में ग्रो करा सकते हैं, वो पोटैटो प्रोसेसिंग प्लांट से जो वाटर रिलीज होता है उसमें हम ग्रो करा, करा सकते हैं। तो इस तरीके से हम वहाँ पर कहीं ना कहीं पॉल्यूशन को भी कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर है मृदा की उर्वरा शक्ति, soil fertility, nutrition quality of food, तो वो तो वही, इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन को भी अपन कम कर सकते हैं। तो ये थर्ड करेक्ट आंसर बनता है। Next, consider the following diagram graph, log scale of this graph represent, आरेख में लॉग पैमाना प्रदर्शित किसे करता है? मतलब ये है स्पीसीज एरिया रिचनेस के जो इंटर रिलेशनशिप है, जैसे जैसे हम स्पीसीज की स्टडी के लिए एरिया का एरिया इंक्रीज करेंगे वैसे वैसे स्पीसीज रिचनेस भी एक लिमिट तक बढ़ती है। ठीक है, increase the species diversity with area, ठीक है, डिक्रीज, डिक्रीज तो नहीं होगी, लेस डाइवर्सिटी एरिया नहीं, लॉस ऑफ कम्युनिटी डाइवर्सिटी नहीं, फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर बनता है। Next, identify the label X Y Z, है ना, डायग्राम है उसमें एक्स वाई जेड को हमें सिलेक्ट करना है। सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी एक्चुअली फंगस की होती है, तो वाई इसमें फंगस को रिप्रेजेंट करेगा। तो इस तरीके से हमारे पास पॉसिबिलिटी इस बात की है। देखो हमें क्वेश्चन को कहाँ से सॉल्व करना है तो उसका क्लू पॉइंट आपको पता होना चाहिए। सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी फंगस की होती है, उसके बाद में एंजियोस्पर्म की डाइवर्सिटी कंसिडर की गई है। तो ये आपके लिए फंगस पॉइंट होगा और ये एंजियोस्पर्म का पॉइंट होगा। तो वाई फंगस कहाँ है, वाई ये नहीं है, आंसर नहीं बनेगा, ये नहीं बनेगा, इनमें बन सकता है। अब हम देखें तो एक्स क्या है, एक्स फिर एंजियोस्पर्म है, तो करेक्ट आंसर अपना फोर्थ बन जाता है। बढ़िया क्वेश्चन है, यहाँ तीन डायग्राम है, हमें ध्यान देना होगा, इनसे अक्सर क्वेश्चन बन जाते हैं। नेक्स्ट, बढ़िया, इस एरिया से भी क्वेश्चन बनता है, ये पॉल्यूशन से रिलेटेड है। Choose the correct option match the above diagram, है ना, इसमें सही मिलान अपन को करना है ए बी सी डी। ठीक है, तो ये एक्चुअली ये कोरोना है, जो ये डस्ट पार्टिकल है, यहाँ पर हैवी बोल्ट के ये वायर हैं, ये वायर यहाँ अंदर वाला जो वायर है यहाँ पर हजारों वोल्ट रिलीज किए जाते हैं। तो जैसे ही ये पार्टिकल आगे बढ़ते हैं वैसे ही बोल्ट के जरिए ये निगेटिव चार्ज हो जाता है। इसी को हम यहाँ एनसीईआरटी ने कोरोना टर्म यूज किया है। ठीक है, तो कोरोना इसलिए क्योंकि कोरोनल फॉर्म में ये दिखाई देता है और यहाँ पर जो डस्ट पार्टिकल है वो इलेक्ट निगेटिवली चार्ज हो जाते हैं, है ना। तो इसके ऑप्शन हमें कैसे मिलते हैं, देखें ये हैं इसके ऑप्शन। हम्म, तो ये एक्चुअली एक छोटे से स्मॉल पार्टिकल होते हैं। अच्छा जी, इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड स्मॉल पार्टिकल, ठीक है। अब निगेटिव चार्ज हो जाते हैं वायर, वायर भी निगेटिव चार्ज है और पार्टिकल भी निगेटिव चार्ज हो जाएगा। तो यहाँ पर, अ, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल, देखो चार्ज पार्टिकल, अ, पॉजिटिव चार्ज नहीं होंगे, चार्जिंग भी निगेटिव चार्ज होगी, जो मैंने अभी कोरोना के केस में आपको बताया। तो आप किसी भी पॉइंट से ले सकते हो इलेक्ट्रिक चार्ज। वहां ए सी क्या था, तो वो एक्चुअली ये जो पॉइंट था, देखो इधर ए जो पॉइंट है ये तो वायर है, क्या है, वायर, और इसके ऊपर जो बी पॉइंट है वो एक्चुअली यहाँ इलेक्ट्रॉन है और सी आपके लिए पार्टिकल है। तो ये पार्टिकल जब आगे बढ़ रहा है तो ऑब्वियसली वो निगेटिव चार्ज हो गया होगा। तो C negative charge, negative charge, तो ये करेक्ट आंसर अपना बन जाता है, बाकी ऐसा कोई आंसर बनेगा नहीं। नेक्स्ट, नेक्स्ट है नीचे दी गई सूची है ये, और इसमें प्राथमिक अनुक्रमण आइडेंटिफाई करना है, है ना, किसकी लिस्ट, प्राइमरी सक्सेशन। याद रहे primary succession time consuming process है, लंबा समय लगता है। बियर रॉक हुए, कूल्ड लावा हुआ, है ना, न्यू प्रिपेयर्ड पॉन्ड हुए, जहां पर पहले से लाइफ एग्जिस्ट करती है वो वहां पर जो सक्सेशन होता है वो प्राइमरी कहलाता है। अब सेकेंडरी सक्सेशन वहां होता है जो एक्सीडेंटली वो एरिया प्लांटेशन या डिफॉरेस्टेशन की वजह से, किसी भी एक्सीडेंटल केस की वजह से वहां से रिमूव हो गए, जैसे फॉरेस्ट फायर हो गई, जैसे जंगलों के कटाव की वजह से वहां पर एरिया को क्लीन किया गया है, वहां पर अपन दोबारा प्लांटेशन करें तो उसको सेकेंडरी सक्सेशन कहते हैं। तो यहाँ पर देखें तो क्या है, यहाँ पर त्यागे एवं छोड़े गए कृषि क्षेत्र, बिल्कुल एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। कट्टे प्राइमरी सक्सेशन है ना, तो ये सेकेंडरी हो जाएगा। कटे हुए जल ये सेकेंडरी हो जाएगा, है ना। नया ठंडा हुआ लावा, ये अपना एक ऑप्शन आ गया। बाढ़ग्रस्त जमीन, ये प्राइमरी में नहीं सेकेंडरी में चली जाएगी। अनावरत चट्टाने, ये आ जाएगा। नया बनाएगा तालाब आ जाएगा, है ना। आ, रेतीले टीले, हम्म, तो ये, तो इसका अपन जो आंसर यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं, तो देखिए कौन कौन, एक तो ये हो गया, ये तो नहीं हुआ, वन हो गया, है ना, टू हो गया, थ्री हो गया, और रेतीले टीले मतलब आपने अभी अभी सैंड प्रिपेयर, तो इसमें भी बहुत लंबा समय लगेगा एक्चुअली उसे बनाने में। तो one then two then three then four, तो ये फोर आंसर यानी कि थर्ड क्लियर हो जाता है। नेक्स्ट, They need a constant supply of energy to synthesize the molecule uh, they require to counter act universally tendency towards the increase disorderless. Uh, above line indicate that, है ना। तो उन्हें निरंतर ऊर्जा की आपूर्ति की आवश्यकता होती है ताकि वे अपेक्षित अणुओं को संश्लेषण कर बढ़ती हुई अवस्था अव्यवस्था के प्रति सर्वव्यापी प्रकृति के संदर्भ में काम करें। ये वाक्य दर्शाता है। ये एक्चुअली वैसे तो ये है कि ऊष्मागतिकी का फर्स्ट रूल भी इसमें काम करता है, लेकिन इसमें सेकंड रूल के अकॉर्डिंग यहाँ पर एनर्जी का फ्लो होता है, क्योंकि 10% के बेसिस पर एनर्जी फ्लो होती है। प्रोड्यूसर में जितनी भी ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी थी उसका मात्र 10% ही आपके ट्रॉफिक लेवल सेकंड में यानी कि हर्बीवोरस में ट्रांसफर होता है। तो हम यहाँ पर सेकंड, क्योंकि एनर्जी फ्लो जो होता है 10% के अकॉर्डिंग होता है, तो इसलिए हमारे लिए सेकंड करेक्ट आंसर बनेगा। Next, in above diagram B क्या है? तो ये आपके प्रोड्यूसर हैं, कंज्यूमर हैं और ये टॉप कंज्यूमर है। तो ऑब्वियसली इन सबको ये बी की बात कर रहा है तो ये डिकम्पोजर होंगे, है ना। तो ये सभी को डिकम्पोज करने की कैपेबिलिटी रखते हैं, इसमें माइक्रोब्स को इंक्लूड किया जाएगा। Next, what is the defining feature of exponential growth curve? Exponential growth curve किसे कहते हो? एक्सपोनेंशियल ये कैरिंग कैपेसिटी है, लेकिन कैरिंग कैपेसिटी से अगर कोई ग्रोथ अफेक्ट होती है तो वो लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व हो जाएगा। तो यहाँ पर तो एक्सपोनेंशियल की बात हो रही है तो जे शेप बनेगा, यहाँ पर ग्रोथ अनलिमिटेड होगी। इन लास्ट आइडेंटिफाई, यह अनिश्चित काल तक बनी रहती है। देखो कभी भी किसी भी इकोसिस्टम में ऐसी कंडीशन नहीं होती, एनसीईआरटी कहती है कि वहां पर परसिस्टेंटली फेवरेबल कंडीशन बनी रहे, यानी कि रिसोर्सेज अनलिमिटेड हमेशा नहीं ले सकते, शॉर्ट टाइम के लिए कभी बन सकते हैं। जैसे बरसात के मौसम में कुछ इंसेक्ट पर्टिकुलर टाइम के लिए उनकी संख्या एक्सेस अमाउंट में बढ़ जाती है, ये एक्सपोनेंशियल को दर्शाता है। The growth rate is constant, constant कभी नहीं होती, ग्रोथ रेट इनकी रैपिडली ओवर टाइम, है ना। तो growth rate is very high, very high तो ठीक है, समय के साथ वृद्धि दर तीव्रता से बढ़ती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं फोर्टी, यहाँ पर तो growth rate increase rapidly over time, एक पर्टिकुलर टाइम तक यहाँ पर ग्रोथ कुछ समय के लिए याद रहे बहुत तेजी के साथ में बढ़ेगी, है ना। वेरी हाई तो कभी नहीं होगी, लेकिन इसमें टाइम पीरियड भी इंक्लूडेड होगा, कांस्टेंट नहीं होती है, इंडेफिनेटली नहीं होती है, एक पर्टिकुलर टाइम के लिए होती है, है ना। तो थर्ड अपने लिए करेक्ट आंसर बन जाता है।
Many zooplankton species in the lake pond are known to enter diapause. Diapause. कुछ जो जू प्लैंकटन होते हैं वो अपने ऊपर चारों तरफ एक कवरिंग बना लेते हैं म्यूकस की, जिससे वो एडवर्स कंडीशन में कुछ पर्टिकुलर टाइम तक अपने आप को सर्वाइव कर पाते हैं। इसे डायपॉज कंडीशन कहते हैं और ये एक सस्पेंड का एग्जाम्पल है, है ना। जैसे एस्टिवेशन का जिक्र किया जाता है, इसी दौरान हाइबरनेशन का जिक्र किया जाता है। फिशेज और जो स्नेल होते हैं वो एस्टिवेशन करते हैं और पोलर बियर यहाँ हाइबरनेशन करता है। उसी दौरान डायपोज को एनसीईआरटी ने लास्ट के सेगमेंट में लिखा है। थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। Red green brown algae that in in inhabit the sea from different distribution range in the water because, देखो कहा जाता है कि पानी के अंदर सबसे नीचे जो होती है वो रेड एल्गी होती है। इसे हम डीपेस्ट एल्गी भी के नाम से जानते हैं, है ना। डीपेस्ट एल्गी सबसे नीचे, इसकी कारण भी बताई जाती है क्योंकि इसका खुद का कलर रेड है, इसीलिए ब्लू लाइट को सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब करता है। और ब्लू लाइट को सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब करने की वजह से क्या होता है, ब्लू लाइट की वेवलेंथ कम होती है लेकिन इंटेंसिटी ज्यादा होती है, इस वजह से इसकी पेनिट्रेशन पावर ज्यादा है और इसीलिए रेड एल्गी डीपेस्ट सरफेस में सर्वाइव कर सकती है, बाकी ऐसा नहीं करते क्योंकि मोस्टली प्लांट क्या करते हैं, mostly other algae absorb red light, है ना। इसकी वेवलेंथ ज्यादा है लेकिन पेनिट्रेशन पावर कम है क्योंकि इसमें एनर्जी कम होती है। तो इसलिए यहाँ ये क्या है, scattering of light, chromatic adaptation, ये क्योंकि ये ब्लू को एब्जॉर्ब करती है इसीलिए ये क्रोमेटिक एडेप्टेशन कहलाएगा बर्ड की। और इसमें जो पिगमेंट है वो भी अलग टाइप के हैं जो ब्लू को ही एब्जॉर्ब करते हैं। Next, small animals like the shrew, hummingbird, छोटे छोटे जो पक्षी होते हैं, absent in polar region. Polar region absent क्यों होते हैं? Since the small animal have large surface area relative their volume, इनका सरफेस एरिया ज्यादा होता है। देखो सरफेस एरिया अगर ज्यादा होगा तो एनर्जी डिस्बर्स भी ज्यादा होगी और एनर्जी एंटर भी ज्यादा होगी। <clears throat> तो जो हीट होता है उसका सिंपल रूल होता है, हीट हमेशा हाई टू लो डिस्पर्स होती है। अब ये इस पोलर पर क्या होगा, लो टेम्परेचर, माइनस में टेम्परेचर होगा, तो इसकी बॉडी का जो टेम्परेचर होता है इन्हें 37 मेंटेन करना होता है फॉर मैक्सिमम मेटाबॉलिक एक्टिविटी। अब इनकी जो इंटरनल टेम्परेचर होगा, चूंकि सरफेस एरिया ज्यादा है वॉल्यूम के रेस्पेक्ट में, तो जल्दी से एनर्जी डिस्पर्स हो जाएगी। अब एनर्जी जैसे ही डिस्पर्स होगी, मतलब हीट डिस्पर्स होगी, हीट को मेंटेन करने के लिए मेटाबॉलिज्म फास्ट करनी पड़ेगी। वहाँ एडिबल जो फूड है वो वहाँ पर सफिशिएंट है नहीं, तो इस वजह से इनका वहाँ सर्वाइव होना पॉसिबल नहीं है। यहाँ वही एनिमल सर्वाइव कर सकता है जिसका वॉल्यूम ज्यादा है कंपेयर टू सरफेस एरिया, इससे वो एनर्जी को कंजम्पशन कर सकता है और हीट लॉस को भी बचा सकता है। तो इसीलिए यहाँ पर मेटाबॉलिक रिक्वायर्ड एनर्जी ये कहा भी गया है कि आखिर ये छोटे-छोटे वर्ड्स ने रेगुलेशन क्यों अडॉप्ट नहीं किया है, तो वो वजह, वजह है कि regulation is a high energy consuming process, है ना। तो ये एनसीईआरटी ने लिख रखा है। सेकंड इसका करेक्ट आंसर बनता है। उपापचय के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता के कारण, अनुपस्थिति के कारण, देखो उपापचय तो होगी, अनुकूलन के आनुवांशिक रूप से स्थिर होने के कारण ऐसा कुछ नहीं है। आनुवांशिक नियामक रेगुलेशन आप यहाँ उतना उस लेवल पर नहीं कर सकते हो, आंशिक से काम नहीं चलेगा। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन का मतलब क्या हुआ, जैसे मान के चलो एक, एक राइजोम है, जमीन के अंदर क्या है, एक राइजोम। जैसे अपन गन्ने को दे तो वहाँ नोड होता है, इसे अपन राइजोम में कंसिडर कर सकते हैं, है ना, या केले के अंदर होता है। तो यहाँ पर अपन इस तरीके से इसमें ग्रोथ हमें देखने को मिलती है। अब vegetative fragmentation method is common in complex organisation with no differentiation. No differentiation तो सही है क्योंकि वेजिटेटिव प्रोपेगेशन एक एसेक्सुअल प्रोसेस है, तो यहाँ माइटोटिक डिवीजन होगा, ठीक है। तो सिंपल ऑर्गेनिज्म ज्यादातर ये करते हैं, नो डिफरेंशिएशन ये भी ठीक है। कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म रेयर केसेस में करते हैं, ज़्यादातर जो होता है ना वो आ, सिंपल फॉर्म में ही हमें देखने को मिलता है, ठीक है। 58 का जो आंसर जा रहा है वो अपना सेकंड जा रहा है, क्लियर। तो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन विथ डिफरेंशिएशन, क्योंकि क्रॉसिंग ओवर चाहिए, विथ डिफरेंशिएशन मतलब क्रॉसिंग ओवर चाहिए, तो इसीलिए अपना करेक्ट आंसर सेकंड बनता है। नेक्स्ट, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया, बढ़िया है, याद रखना। नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया कीमोऑटोट्रॉफिक होते हैं, ये एक इनऑर्गेनिक कंपाउंड को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ऑक्सीडाइज करते हैं और उसे दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं, और इसे हम कीमोऑटोट्रॉफिक कंसीडर करते हैं। सेकंड इसका करेक्ट आंसर बनता है। How many ATP are form during the citric acid cycle? One glucose. One glucose का मतलब है कि सिट्रिक एसिड में ही आपको पूछना है, पता करना है। तो एक सिट्रिक एसिड साइकिल में आपके three N A D H two बनते हैं, इससे आपको नाइन मिल गए। आपको एक F A D H two बनता है, तो F A D H two से आपको दो ए टी पी मिल गए, और एक डायरेक्टली जी टी पी से मिलता है और उसे भी हम ए टी पी कंसिडर करते हैं, तो एक ए टी पी यहाँ से मिल गया है ना। तो टोटल आपको कितने मिल गए यहाँ पर ट्वेल्व। अब चूंकि एक क्रेब्स साइकिल नहीं है, एक ए टी सी वन है तो एक और टी सी होगा तो इंटू टू कर दोगे तो यहाँ पर कितने आ जाएंगे ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। Next, the metabolically breakdown of carbohydrate fat, बढ़िया क्वेश्चन है।
आ, ये रेस्पिरेशन का जो सेगमेंट है उसका लास्ट जो पेज है उस पर डिफरेंट रेस्पिरेटरी सब्सटेंस की रेस्पिरेशन के डिफरेंट स्टेप पर एंट्री को रिप्रेजेंट किया गया है और उस तरीके से एसिटाइल कोएंजाइम एक ऐसा सब्सटेंस होता है जहां डिफरेंट रेस्पिरेटरी सब्सटेंस आके एंटर हो जाते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर ये बनेगा, है ना। यहाँ मैं एक चीज और बता दूं, एनसीईआरटी ने डायग्राम में प्रोटीन के लिए लिखा है कि ये पायरुविक एसिड, डायग्राम में पायरुविक एसिड और एसिटाइल कोएंजाइम पर एंटर होता है, लेकिन जब अपन थ्योरी पढ़ते हैं तो वहां उसके अंदर लिखा हुआ है कि after deamination of protein different type of amino acids are prepared, they may enter, they may enter at, uh, pyruvic acid, acetyl coenzyme and some places of Krebs cycle on the basis of their structure. ऐसा एनसीईआरटी ने टर्म यूज किए है। तो याद रखना, एसिटाइल डिफरेंट अमीनो एसिड आपके एसिटाइल कोएंजाइम के साथ साथ में पायरुविक एसिड पर भी जा सकते हैं और टीसीए में भी जा सकते हैं, क्योंकि टीसीए में भी बहुत सारे एसिड होते हैं, तो वहां पर जो उनके स्ट्रक्चरल सिमिलरिटी होती है उसके बेसिस पर वो एंटर हो सकते हैं। एनसीईआरटी में डायग्राम में गलती हो सकती है, आप उसकी थ्योरी जरूर पढ़ें। Next, intermediate compound common in aerobic anaerobic compound. तो आपका जो पायरुविक एसिड है ये एसिटाइल कोएंजाइम एरोबिक के रेस्पेक्ट में होता है, एरोबिक में एसिटाइल कोएंजाइम नहीं बनेगा, है ना, ऐसा एनसीईआरटी लिख रखा है, फेट ऑफ पायरुविक एसिड। तो वहां पर इसके दो रास्ते बनते हैं कायदे से, या तो एनारोबिक में जाएगा या एरोबिक में जाएगा। एनारोबिक में भी दो रास्ते हैं इसके, कि या तो ये लैक्टिक एसिड को प्रोड्यूस करेगा या फिर ये एथेनॉल को प्रोड्यूस करेगा, है ना। लेकिन ये सारा कुछ स्टार्ट आपका यहीं से होगा, इसलिए एनारोबिक एनारोबिक इनको दोनों को कंसिडर किया गया। सेकंड इसका करेक्ट आंसर बनता है। Next, which one of the wrong is in related to the photo respiration. Photo respiration के लिए क्या गलत है? यह केवल दिन के समय होता है, ठीक है। आ, कोई भी प्रोसेस फोटो रेस्पिरेशन हो या फोटो, क्योंकि रुबिस्को वर्क करता है, rubisco ribulose one five bisphosphate carboxylase oxygenase, ये ड्यूअल नेचर शो करता है, ये ड्यूअल नेचर शो करता है O two C O two के कंसंट्रेशन के बेसिस पर। अगर O2 का कंसंट्रेशन ज्यादा हुआ CO2 के रेस्पेक्ट में तो फिर ऑक्सीजनेज की तरह वर्क करेगा, और CO2 का कंसंट्रेशन हाई हुआ तो कार्बोक्सिलेज की तरह वर्क करेगा, है ना। तो होगा ये काम दिन के समय, अपन को रॉन्ग सिलेक्ट करना है, ठीक है, गलत को चुनना है। तो यहां पर क्या होगा, ये तो नहीं होगा। It occur in chloroplast, ठीक है, It is a characteristic feature of C four plant. C four plant adapt ही इसलिए हुए जिससे फोटोरेस्पिरेशन को रोका जाए। तो it is characteristic feature of C four, C three plant, ठीक है। तो अपना फोर्थ मोर करेक्ट आंसर बनना है। देखो क्लोरोप्लास्ट में होता जरूर है, क्लोरोप्लास्ट में अपन इसको देख सकते हैं, इसमें भी कोई डाउट नहीं है, लेकिन है ना, अच्छा रॉन्ग पूछा है तो रॉन्ग पूछा है तो अपना रॉन्ग ये तो ये हो रहा है, हाँ ना, डे टाइम में होगा ये, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। तो रॉन्ग की वजह से ये 100% रॉन्ग बनना है। सी फोर प्लांट में नहीं होता, क्योंकि क्रेंज एनाटॉमी अपना ही इसलिए जाती है कि जिससे इसको फोटोरेस्पिरेशन से बचाया जा सके, किसे, रुबिस्को को डिफरेंट फैक्टर से बचाया जा सके। तो करेक्ट आंसर अपना बन जाएगा थर्ड। क्या बनेगा इसमें, करेक्ट आंसर थर्ड बनेगा। Clear. Next, water splitting complex is associated with the, uh, PS second, which itself is the physically located on, है ना। तो ये लोकेटेड कहाँ होता है पीएस सेकंड? तो पीएस सेकंड की जो पोजीशन होती है वो ग्रेना में यहाँ होती है, ये होता है इस जगह इनर साइड पर, थैलाकॉइड की इनर साइड पर इसकी प्रेजेंस होती है, inner side of thylakoid membrane. बढ़िया, एनसीईआरटी बेस अच्छा एक क्वेश्चन है। यहीं पर एक और चीज पूछी जा सकती है, पीएस फर्स्ट की जो लोकेशन होती है वो आउटर साइड की ओर होती है। नेक्स्ट, निफ जीन याद रहे, नाइट्रोजन फिक्सिंग जीन आपके उन्हीं बैक्टीरिया में प्रोकैरियोट में होगी जहां नाइट्रोजन फिक्सेशन की इनकी कैपेबिलिटी है। तो आपके लिए करेक्ट आंसर ये फर्स्ट बन जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, which of the following is a part of holozyme. Holozyme क्या होता है? होलोजाइम, होलोजाइम का मतलब है apozyme, apoenzyme plus plus cofactors, cofactor, ठीक है। तो कोफैक्टर में कौन कौन आएगा? एपोएंजाइम तो प्रोटीन पार्ट हो गया है ना, एपोएंजाइम तो है ही, कोएंजाइम भी आएगा क्योंकि इसका, इसके तीन पार्ट होते हैं। कौन कौन? एक तो मेटल हो गई, एक को एंजाइम हो गया, एंजाइम हो गया, और एक प्रोस्थेटिक ग्रुप हो गया। क्या हो गया? Prosthetic group. तो ये दोनों तो है ही, ये भी है, ये भी है, ये भी है, तो all of these answer correct बन जाएंगे। नेक्स्ट चलते हैं, ये तो बढ़िया है, एनसीईआरटी में ये आपका लिखा हुआ है, इसमें करेक्ट जो है 67, तो division into 6 classes each with 4 to 13 लिखा है एनसीईआरटी में, और ये ये याद करने की चीज है, लेकिन अच्छी है, एनसीईआरटी में दी गई है, ठीक है। नेक्स्ट ये है, अच्छा देखो ये जो डायग्राम है ये तो एनसीईआरटी ने दे रखा है, मतलब ये कि जब ग्लिसरॉल को फैटी एसिड से एस्टरीफाइड किया जाता है, अगर ग्लिसरॉल में तीन फैटी एसिड्स आके इसको एस्टरीफाइड करती हैं, एस्टर, एस्टर बॉन्ड बनाती हैं, तो फिर हम इसे ट्राइग्लिसराइड कहते हैं। दो आके एसोसिएट होंगे तो डाइग्लिसराइड, और अगर एक आके एसोसिएट होगी ग्लिसरॉल में तो उसे मोनोग्लिसराइड कहेंगे। देखते हैं इसमें आप देख रहे हैं एक तो ये है और एक ये है, तो इसका मतलब डाइग्लिसराइड ये हो गया, इसमें ये मोनोग्लिसराइड हो गया, वो ट्राइग्लिसराइड हो गया। तो आपका ए कौन है, डाई, डाई कौन हो सकता है, ये ड्राई है, बी कौन है, बी मोनो है, तो आंसर अपना बन जाएगा third. Clear answer, di mono then triglyceride. Next चलते हैं। Approximately how many, uh, restriction enzyme has been isolated from the different A900, ये एनसीईआरटी ने क्लियर लिख रखा है, नो डाउट। अब इसमें ये भी बढ़िया है, इसको याद रखना, गाड़ी हो तो टाटा सी, जी ए ए टी टी सी, ठीक है। तो इसे क्या करोगे, ये कहाँ से पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है, 6 न्यूक्लियोटाइड बेस पेयर्स है, और इसमें आपका इको आर वन इसे कट करता है। कौन करता है, इको आर वन, है ना। तो इसका जो कटिंग पॉइंट है वो जी एन ए है, ये यहाँ से ऐसे कट करेगा, ठीक है। तो ये इस पॉइंट से इसे कट करेगा, हम्म, ये ब्लंट एंड हो जाएगा। ये याद रखना इस्मा है, ये कौन है, इस्मा वन, है ना, और इस्मा वन है ये वाला, इस्मा वन, ये, ये सेकंड वाला है ना, तो ये नहीं है, ये भी नहीं है, तो आपका फर्स्ट आंसर करेक्ट बन जाता है। Next, what is true for plasmid? Plasmid के लिए क्या सही है? Plasmid are widely used in gene transfer, they are found in virus. Virus में कभी नहीं होंगे क्योंकि प्लाज्मिड एक डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर डीएनए होता है। ये बैक्टीरियल जीनोम हो गया, प्लस इसे हम कहेंगे प्लाज्मिड। क्या कहेंगे? प्लाज्मिड। तो प्लाज्मिड एक डबल स्ट्रैंडेड डीएनए मॉलिक्यूल है, इसे हमेशा याद रखा जाए। मेन पार्ट नहीं है, इन्हें एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल कहते हैं, तो ये कभी नहीं होगा। Plasmid consist gene for the viral activity, नहीं, ये भी नहीं होगा। तो हमारे लिए करेक्ट आंसर फर्स्ट बन जाता है, ठीक है। प्लाज्मिड बृहत रूप से जीन स्थानांतरण में प्रयुक्त होते हैं, बढ़िया, सही कह रहा है। Next, cry second A B and cry one A B produce toxin, है ना, एनसीईआरटी में लिखे हैं। ये तो आपका इसको करेगा और ये कॉर्न बोरर को कर देगा, ठीक है। फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर बनता है। Next, the origin of the root hair, बढ़िया, रूट हेयर का ओरिजिन कहाँ से होता है? देखो इधर ये है रूट, तो रूट हेयर तो आपके यहाँ से जनरेट होते हैं, और फिर इन्होंने कहा है कि लेटरल रूट, तो लेटरल रूट जो पेरिसाइकल होती है ना यहाँ से बनते हैं ये, तो ये तो हो जाता है एंडोजीनस लेटरल रूट, और ये हो जाता है एक्सोजीनस, याद रखना है ना। तो ये एपिब्लेमा से जनरेट होता है। तो इन्होंने पूछा है root hair, root hair exogenous, lateral root endogenous, है ना, बहिर्जात अंतर्जात, ये करेक्ट आंसर इसका बन रहा है। Next, which is not a modification of stem. देखो ये स्टेम का मॉडिफिकेशन है, ये स्टेम का है, ये, ये नहीं है, तो अपना नॉट पूछा है, तो सेकंड करेक्ट आंसर बन जाता है। Next, select incorrect statement with growth. Growth के लिए क्या गलत है? Increase in the body mass is certain for the growth in living, non living. Animal grow up to the certain age. Plant grow, growth in plant is definite, definite नहीं है ये, इनडेफिनिट। क्या है? इनडेफिनिट। क्यों? क्योंकि एक प्लांट के अंदर दोनों पॉइंट पर मेरिस्टेम होता है, और मेरिस्टेम होने के नाते ये पूरी होल लाइफ जब तक ये ग्रोथ जिंदा रहेंगे इनमें वृद्धि चलती रहेगी, क्योंकि एपिकल मेरिस्टेम हमेशा एक्टिवेट कंडीशन में रहेगा। और अगर पेरिनियल प्लांट है, बहुवर्षीय पौधा है, तो ऐसी कंडीशन में फिर इसमें लेटरल, अ, मेरिस्टेम भी एक्टिवेट रहेगी, इसका डायमीटर भी इंक्रीज होता रहेगा। डेफिनेट नहीं है, यहाँ इनडेफिनेट होना चाहिए था, इसलिए थर्ड करेक्ट आंसर बनता है। फॉलोइंग कवर, बढ़िया क्वेश्चन है, देखो इसको जरा ध्यान से सुनना, पॉसिबल क्वेश्चन है, जहां पर एम्ब्रियोलॉजी है, एमेस्कुलेशन, आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन जहां पढ़ाया गया है, तो इसमें बटर पेपर एनसीईआरटी ने लिख रखा है। बटर पेपर इसलिए लिख रखा है क्योंकि वहां पर उसमें पोरोसिटी नहीं होती, वो बिल्कुल स्मूथ होते हैं, नॉन पोरस होता है, और इस वजह से वहां पर जो आप, अ, एमेस्कुलेशन से जो फीमेल पार्ट बनाते हो, ये एक फ्लावर है, यहाँ पर आपने डस्टिंग कर रखी है पोलन ग्रेन की, तो इसे कवर करने के लिए हमें बटर कप, अ, पेपर का यूज करना है। कॉटन क्लॉथ करोगे तो ये इसमें पोर्स होते हैं, मतलब पोलन ग्रेन इतने स्मॉल होते हैं, माइन्यूट होते हैं कि छोटे छोटे पोर्स से भी एंटर हो सकते हैं। तो कॉटन क्लॉथ आपके किसी काम का नहीं है, फिल्टर पेपर आपके लिए किसी काम का नहीं है। थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है, एनसीईआरटी में लिखा है, बढ़िया न्यू फ्रेमिंग क्वेश्चन है। Which one of the following group of taxa does not represent similar category hierarchy? Potato, brinjal, tomato ये शो करेंगे, ये भी शो कर देंगे, ये, ये अलग-अलग हो रहा है, है ना। ये किंग, ये तो आपका किंगडम में चला जाएगा, है ना। ये भी चलो, अ, टेक्सा का फॉर्म आ जाएगा, तो अपना थर्ड करेक्ट आंसर बन जाएगा। Next, select incorrect match. Mango family सही है, देखो यहाँ गलत हो गया, यहाँ एल्स होना चाहिए था, सैपिन डेल्स ये होना चाहिए, ये शब्द होता तो सही हो जाता, इसलिए यही हमारे लिए इनकरेक्ट ऑप्शन है। डाइकोटिलेडनी है, डिवीजन सही है, सेकंड इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट, एल्गी है, बढ़िया एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, एल्गी की जो सेल वॉल होती है मैनन गैलेक्टेंस होते हैं, हेमिसेलुलोज की प्रेजेंस होती है, है ना। इसमें इवन एक चीज और लिखी जाती है कि इसमें मिनरल्स भी होते हैं, तो कैल्शियम कार्बोनेट को याद रखना, और कैल्शियम कार्बोनेट भी एग्जैक्टली पूछा जाए तो कारा की जो वॉल होती है, ग्रीन एल्गी का मेंबर है, उसमें कैल्शियम कार्बोनेट होती है, इसीलिए इसे स्टोन एल्गा के नाम से भी जानते हैं। क्लियर? तो गैलेक्टन मैंगनीज कहाँ है ये, हम्म, तो इनकी बात हो रही है, ये यहाँ से मिनरल की बात हो रही है, थर्ड इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। The gametophyte is not an independent free living generation, तो याद रखना गैमेटोफाइट इंडिपेंडेंट कहाँ होते हैं, एल्गी में, ब्रायोफाइट में, टेरिडोफाइट में, लेकिन जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म में they are depends on sporophyte, means यहाँ पाइनस अपने लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट, ये बढ़िया स्पैग्नम का डायग्राम है। अब आपसे पूछा है which of the above statement are correct, given diagram sphagnum का है, बिल्कुल सही है। इट प्रोवाइड पीट, पीट भी है एनसीईआरटी ने लिख रखा है, इसलिए हम इसे पीट मॉस के नाम से भी जानते हैं। ये भी एक पॉसिबल क्वेश्चन आजकल बन रहा है, पूछा भी जा चुका है। It is also used the packing material, बिल्कुल, क्योंकि इसमें हाइग्रोस्कोपिक, आ, कैपेसिटी होती है, मैक्सिमम वाटर को होल्ड करके रख सकता है, इसलिए जब, आ, स्मॉल प्लांट को ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है या फ्लावर को, आ, ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है तो उसको मॉइस्चर प्रोवाइड करने के लिए पैकिंग मटेरियल के फॉर्म में भी इसे यूज किया जाता है, हम्म, क्योंकि इसमें होल्डिंग है, इसलिए इसको कॉटन मॉस के नाम से भी जानते हैं। इस, ये शब्द भी आप याद रख सकते हो। It is also use the packing material, बिल्कुल है ना, शिपमेंट मटेरियल, तो इसके तो तीनों सही हो रहे हैं, बात ठीक है, करेक्ट पूछे गए हैं तो अपना फोर्थ आंसर करेक्ट बन जाएगा। ठीक है, जीवित पदार्थों के स्थानांतरण में, जीवित पदार्थ में समझ लो कि छोटे-छोटे स्मॉल प्लांट, उनकी रूट्स में सॉइल के साथ में इसे मिक्स कर दिया जाता है। Which one of the following is correct statement, कौन सही है? ठीक है, Pteridophyte gametophyte has the prominent protonemal. देखो प्रोटोनिमल ये मॉस का करेक्टर है, आप इसे नहीं कर सकते हो, तो ये गलत हो गया। Gymnosperm female gametophyte is free living, नहीं, ये स्पोरोफाइट पर डिपेंडेंसी शो करते हैं। Antheridiophore and archegoniophore are presence in pteridophyte, नहीं, एंथ्रीडियोफोर तो आपके मार्केंसिया में होंगे, मार्केंसिया का यूनिक करेक्टर है। जैसे आर्किगोनियोफोर की बात करें तो आर्किगोनियल डिस्क होगी, तो ये हो जाएगा फीमेल मार्केंसिया, ठीक है, और इसे हम कहेंगे आर्किगोनियोफोर, क्लियर। तो ये क्या हो रहा है एक्चुअली इस तरीके से ये, ये फिर से करेक्टर किसका आ गया, मार्केंसिया का, तो ये नहीं होगा। Origin of seed habit can be traced in pteridophyte, तो कहाँ ट्रेस करोगे, ये आप सिलेजिनेला में कर सकते हो, तो ये बढ़िया है, सिलेजिनेला में हमें सीड हैबिट देखने को मिलती है, बढ़िया, फोर्थ आंसर है। Next, some leaves have the capability to rolling unrolling, याद रहे बुलीफॉर्म सेल होती है, एक खास तौर से ग्रासेस में होता है, यहाँ पर कुछ बड़े साइज की सेल होती हैं, इन्हें हम बुलीफॉर्म सेल कहते हैं। जब हाई टेम्परेचर कहा जाता है कि they are empty, contain maximum amount of water, they are highly sensitive for osmosis and transpiration. तो जैसे ही यहाँ पर हैवी टेम्परेचर आता है, सबसे पहले इन्हीं से वाटर लॉस होता है, लॉस होने से अपर एपिडर्मिस का जो सरफेस एरिया है वो कम होता है और ये रोल होना शुरू हो जाती है। जैसे ही टेम्परेचर नॉर्मल होता है, एंडोस्मोसिस से वापस वाटर को रीगेन करती है और वापस इसमें अनकॉइलिंग हो जाती है। बढ़िया क्वेश्चन है और एनसीईआरटी बेस्ड है, तो फोर्थ करेक्ट आंसर बनता है। To the correct option, mycorrhiza is a symbiotic association of fungus, root of help. ये किसमें वाटर मिनरल एब्जॉर्प्शन में हेल्प करेगा, एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर बिल्कुल सही है, मिनरल में भी करेगा, ट्रांसलोकेशन में इसका कोई रोल नहीं है, गैसियस एक्सचेंज में इसका कोई रोल है नहीं, तो ए एंड बी इसका करेक्ट आंसर बनता है याद रखने का। बढ़िया, ये एक एनिमल सेल है, कौन सी सेल है? एनिमल सेल। बताओ क्यों है एनिमल सेल? क्योंकि इसमें माइक्रोविलाई नजर आ रहे हैं। माइक्रोविलाई एक्चुअली मेम्ब्रेन का मॉडिफिकेशन है जो इसके एब्जॉर्प्शन के लिए सरफेस एरिया को बढ़ाता है। अब यहाँ बी कौन है? ये तो आपके जीबी है, गोल्जी बॉडी है ना, ये माइक्रो बॉडी है, क्या है? माइक्रो बॉडीज हैं, है ना। और ये जो सी है वो आपका माइटोकॉन्ड्रिया है, ए आपके लिए न्यूक्लियस है। तो इसने Identify the structure belonging to the such function, है ना। अब ये सारे फंक्शन हैं, ये हमें चुनना है किसके लिए है। तो it form process packaging in the Golgi apparatus, ये गोल्जी अपरेटस से बनते हैं, सही बात है। Very rich almost in the hydrolytic enzyme, ये जा रहा है आपके लिए लाइसोसोम के रेस्पेक्ट में, और लाइसोसोम एक्चुअली माइक्रोबॉडी में कंसिडर होते हैं। एंजाइम एसिडिक पीएच, एसिडिक में भी अगर कोई टिपिकली आपसे पूछे तो 5 पीएच पर ये वर्क करते हैं। क्लियर। तो अपना माइक्रोबॉडी था कौन, माइक्रोबॉडी आपके डी, तो करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा, डी, यानी कि फोर्थ। नेक्स्ट चलते हैं, ये conidia is the common method of reproduction, ये बढ़िया है क्वेश्चन, अक्सर एग्जाम में आ रहा है, पिछले साल भी क्वेश्चन था ये। यहाँ से कॉनिडिया ऐसे बनते हैं, याद रहे they are non motile. Non motile को हम कहते हैं ए प्लेनोस्पोर और मोटाइल को कहते हैं प्लेनोस्पोर, ठीक है। तो एक तो एसेक्सुअल स्पोर हो गए और ए प्लेनोस्पोर, नॉन मोटाइल होते हैं। प्लेनो को मतलब होता है मोटाइल, याद रखना इस चीज को, अच्छा है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं है, प्लेनो फिर नहीं है, सेकंड इसका करेक्ट आंसर बनता है। Next, the endothecium is necessary to typical anther for dehiscence, इसमें आवश्यक है, क्यों है? Endothecium is necessary to typical anther for dehiscence, है ना। क्या dehiscence of anther lobe, dehiscence of flower नहीं, डेहिसेंस ऑफ कनेक्टिव नहीं, ओवरी वॉल नहीं। आपके लिए ये सही है क्योंकि इसमें अल्फा, अल्फा सेलुलोज बैंड्स पाए जाते हैं जो रेडियली अरेंज्ड होते हैं, ऐसा पूछा जा सकता है। नेक्स्ट, इसमें से मिसमैच पेयर को सिलेक्ट करना है, किसे गलत युग्म को चुनना है। मेगास्पोरोफिल कार्पल सही है, देखो क्यों कार्पल सही है आप इसे देखिए। यहाँ पर क्या होता है, ओव्यूल, ओव्यूल को हम क्या कहते हैं, मेगा स्पोरेंजियम, क्लियर। तो जो मेगास्पोरेंजियम जिस लीफ लाइक स्ट्रक्चर पर बनेगी वो एक्चुअली आपके लिए मेगास्पोरोफिल कहलाएगी। क्या कहलाएगी, फिल। फिल का मतलब होता है लीव्स, तो इस पर ये अरेंज है। हम्म, जैसे आप उसमें देखो एंजियोस्पर्म, जिम, जिम्नोस्पर्म में देखो, ये है मेगास्पोरोफिल है, इस पर ओव्यूल होते हैं, तो मेगास्पोरोफिल ओव्यूल, तो ओव्यूल किस पर अरेंज होंगे, मेगास्पोरोफिल पर। तो कहा जाता है कि यही इस कार्पल में कन्वर्ट होते हैं। Stamen microsporophyll, flower modification of shoot, embryo sac, male gametophyte, male नहीं, यहाँ फीमेल होता तो ज़्यादा सही था, इसलिए ये करेक्ट आंसर हमारे लिए बन रहा है, है ना। नेक्स्ट चलते हैं, मिसमैच पूछा है ना, पोलन बैंक इज, बढ़िया एनसीईआरटी में लिखा है लिक्विड, लिक्विड नाइट्रोजन में माइनस वन नाइन्टी सिक्स डिग्री पर आपको इसे स्टोर करना है। स्टोर पर लिक्विड नाइट्रोजन, ये फर्स्ट ही आंसर बनना है। सीड नहीं है, पोलन बैंक में पोलन ग्रेन करोगे, ओव्यूल नहीं, मेरिस्टेम नहीं, फर्स्ट करेक्ट आंसर बनता है। इन सीड ब्लैक पेपर, काली मिर्च होती ना, इस काली मिर्च में आपने देखा होगा ऐसे रफ अरेंजमेंट होता है, तो ये पेरिस्पर्म होता है, याद रखना इसको। Black pepper and beet root, NCERT ने ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में सेकेंड लेसन में लास्ट के पेजों पर ये बात मेंशन की गई है। तो फोर्थ इसका करेक्ट आंसर बनता है। Splicing of the gene could be achieved through the splicing, uh, किससे होगी स्प्लाइसिंग, ठीक है। तो स्प्लाइसिंग में एक्चुअली क्या करते हो, स्प्लाइसिंग में एक्सॉन को रिमूव किया जाता है। ये जो जीन होती है इसमें कुछ पॉइंट इनएक्टिव होते हैं, they are called intron. Intron को आपको रिमूव करना है और एक्सॉन को एसोसिएट करना है। शॉर्ट इंटरफियरिंग जीन संदमन, आ, किसकी सहायता से किया जाता है, ठीक है। तो शॉर्ट इंटरफियरिंग आरएनए जीन संदमन, साइलेंसिंग, सॉरी ये साइलेंसिंग की बात हो रही है, आरएनएआई की बात हो रही है, आरएनए इंटरफियरेंस की बात हो रही है, है ना। तो ये भी सही है, और एंटीसेंस आरएनए है ना, तो बोथ इसका करेक्ट आंसर बनना है नाइन वन में थर्ड, तो ये आपके करेक्ट आंसर बनते हैं, है ना, third is correct. Uh, technique of molecular diagnosis that aim as, uh, detecting the pathogen through the antigen antibody. इस पॉइंट पर ध्यान दो, एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन है, इससे यहाँ पर हमें ये एलिसा टेस्ट, uh, किया जाता है, एंटीबॉडी इंटरेक्शन है ये, ठीक है। एक माइक्रोटाइटर प्लेट होती है, उस पर एंटीजन और एंटीबॉडी को आपस में इंटरेक्शन किया जाता है, है ना। तो इसका बढ़िया एनसीईआरटी बायोटेक्नोलॉजी में इसका जिक्र है, एंटीबॉडी एंटीजन इंटरेक्शन, है ना। Next, the in growth of, uh, plants, plants की ग्रोथ कैसी है, केवल अपचय द्वारा, एनाबॉलिक नहीं। देखो ग्रोथ के लिए एक सेंटेंस याद रखना, when, uh, anabolic reaction exceed to catabolic reaction then organism represent growth. जब निर्माण की प्रक्रिया ज़्यादा हो और डिग्रेडेशन की प्रक्रिया कम हो, तब बॉडी मास इंक्रीज होता है। तो ग्रोथ कैसे कहते कैसे हैं, increase, uh, mass and number of cell known as growth, ठीक है। तो आपको दोनों प्रोसेस करनी होंगी, तो मेटाबॉलिज्म इसके लिए करेक्ट आंसर, uh, बन रहा है, मेटाबॉलिक टेक प्लेस, है ना, ऐसे।
Foolish seedling disease of rice lead to the discovery, है ना। फुलिश सीडलिंग डिसीज आपकी किससे होती है? जिब्रेलिन से। सेकंड करेक्ट आंसर बन जाएगा। Measurement and the comparison of total growth per unit time is called the total growth. Absolute comparison होता तो रिलेटिव हो जाती, अदरवाइज अपन सेकंड एब्सोल्यूट ग्रोथ रेट कहेंगे। Next, select the correct match. S phase में डीएनए रेप्लिकेशन होगा, सही है। जायगोट में, जायगोटीन में क्या होता है? लेप्टोटीन जायगोट सिनेप्सिस होगी। सिनेप्सिस तो हम समझते हैं कि मैटरनल पैटर्नल कुछ पॉइंट पर आके आपस में कनेक्ट हो जाते हैं, इसे हम कहते हैं सिनेप्सिस। नेप्सिस मतलब ये हमें जाइगोटीन में देखने को मिलती है, सही बात है। डिप्लोटीन में कियाज्मेटा देखने को मिलते हैं, ये नहीं मिलता। क्रॉसिंग ओवर तो पैकेटीन का करेक्टर है। मियोसिस हैप्लॉइड में कभी नहीं होगी, ये भी गलत हो गया। जी से गैप सेकेंड फेज क्वोसेंट स्टेज नहीं होती, क्वोसेंट तो अपन जी वन में मानते हैं। तो आपका ए एंड बी करेक्ट हो रहा है तो फर्स्ट आंसर करेक्ट बन जाएगा। करेक्ट मैच पूछेंगे, find out the correct mesosome. Mesosome के लिए क्या सही है, ठीक है, आपको मीजोसोम के रेस्पेक्ट में ये बात करनी है। It is the membrane. देखो मीजोसोम होते क्या है पहले तो आप समझ लें। मेम्ब्रेन के फोल्डेड स्ट्रक्चर, ये ऐसा भी हो सकता है और ये आपके लिए इस तरीके का भी हो सकता है ऐसे, तो ये डिफरेंट शेप के आपको देखने को मिल सकते हैं, है ना। ऐसे एलोंगेटेड फॉर्म में भी, ये ऐसे ट्यूब लाइक फॉर्म में भी हो सकते हैं। एनसीईआरटी की टर्म है, तो कैसे हो सकते हैं? वेसिकल लाइक हो सकते हैं, ट्यूबुलर हो सकते हैं, लेमिली लाइक हो सकते हैं, है ना। These help in secretion, secretion भी इसका करेक्टर है। इंक्रीज द सरफेस एरिया, बिल्कुल, क्योंकि फोल्ड हुई है membrane. Absent, not found in Protista, slime mould, इसमें भी नहीं होते, तो ये भी करेक्ट हो रहा है, है ना। हमारा फोर्थ आंसर करेक्ट बन जाएगा। Next, the chief role of nucleolus. Nucleolus का काम खास तौर से क्या है? ऑर्गेनाइजेशन ऑफ क्रोमोसोम, ठीक है। हालांकि एनओआर रीजन इसका कनेक्शन बन जाता है। डीएनए रेप्लिकेशन, रेप्लिकेशन न्यूक्लियोप्लाज्म में होगा। राइबोसोमल सिंथेसिस, ये ज़्यादा सही है, एनसीईआरटी बेस्ड इंफॉर्मेशन है। राइबोसोम का जो फॉर्मेशन होता है वो न्यूक्लियोलस के ग्रेनुलर पार्ट में होता है। यहाँ पर प्रोटीन और डिफरेंट आरएनए को असेंबल किया जाता है। हमारे जहाँ ट्रांसलेशन पढ़ाया गया है वहाँ लिखा है structure of ribosome made up of different protein and different type of RNA, ऐसा लिखा है। थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। Next, which statement is wrong about the chloroplast. Chloroplast के लिए गलत को चुनना है। क्लोरोप्लास्ट है डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर, डीएनए बढ़िया होता है। Chloroplast is the semi autonomous organelle. Semi autonomous क्यों कहते हैं? <clears throat> सेमी ऑटोनोमस इसलिए कहते हैं chloroplast have self DNA, RNA and seventy S ribosome. Then they then they prepare, they are required enzymes. और इसके अंदर एक और फैक्ट्री होती है, क्या? Glucose factory. क्लोरोप्लास्ट एकमात्र ऐसा सेल ऑर्गेनेल है, इसमें दो फैक्ट्री है, प्रोटीन फैक्ट्री भी है, ग्लूकोज फैक्ट्री भी है। ऐसा भी क्वेश्चन बनता है। लेकिन उसके बाद भी इसे सेल के अंदर साइटोप्लाज्म में रहना पड़ता है और न्यूक्लियस पर डिपेंडेंसी शो करनी पड़ती है, इसलिए इसे सेमी ऑटोनोमस कहा जाता है। बढ़िया है, पॉसिबल एक क्वेश्चन है। Chloroplast called cell within cell. देखो एक सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस है और यहाँ क्लोरोप्लास्ट की प्रेजेंस है, तो क्लोरोप्लास्ट को एक्चुअली प्रोकैरियोटिक सेल का ओरिजिन माना जाता है, मतलब बीजीएस इसका मॉडिफिकेशन माना जाता है। तो सेल विद इन सेल होती है। अब क्लोरोप्लास्ट कंटेन 80S ribosome, क्योंकि यहाँ 70S होते हैं इसलिए ये गलत हो रहा है, हमें रॉन्ग को ही सेलेक्ट करना है, फोर्थ का करेक्ट आंसर बनता है। परऑक्सीसोम आर क्या है? देखो सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड जिनमें एंजाइम प्रेजेंस होते हैं, एक्चुअली हम उन्हें माइक्रोबॉडीज कहते हैं, जिसमें लाइसोसोम आता है, परऑक्सीसोम, स्पिरोसोम, ग्लाइकोसोम। तो एक माइक्रोबॉडी है, मैक्रो नहीं। मैक्रो का तो मतलब बड़े साइज के सेल ऑर्गेनेल को हम मैक्रो मानते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये बॉटनी का जो सेगमेंट था वो हमने आपसे डिस्कस किया। उम्मीद करते हैं कि ये आपको काफ़ी बेनिफिट प्रोवाइड करेगा और आपने काफ़ी इंजॉय किया होगा इन क्वेश्चंस को। एनसीईआरटी बेस ये क्वेश्चंस थे। Okay, thank you.